हेलो दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल competition crackers में। और आज की जो ये वीडियो है दोस्तों, ये है marathon session for Lucent biology. ठीक है, तो Lucent biology का, Lucent biology का ये एक मैराथन सेशन है और जिसमें कि हम अराउंड डेढ़ से दो घंटे के बीच का ये सेशन होगा, जिसमें कि हम जितना हो सकेगा उतना इस पार्ट को कवर करेंगे। एक एक पॉइंट आपको मैं समझाने की कोशिश करूंगा। ठीक है, जैसे वन लाइनर पढ़ते हैं उस तरीके से हम एक एक पॉइंट यहाँ पर समझने की कोशिश करेंगे, क्योंकि एक एक लाइन यहाँ पर लिखी गई इंपॉर्टेंट है। ठीक है, और अगर आपके पास भी बुक है तो आप अपने सामने रख लीजिए बुक को, और जो जो मैं बताऊंगा कि ये इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं उसको आप बुक में टिक कर लीजिएगा। ठीक है, तो आराम से ये चीज़ें हो जाएंगी। और इसके अलावा मैं आपको बता दूं दोस्तों, ल्यूसेंट ज्योग्राफी का, ठीक है, ल्यूसेंट बुक की ही ज्योग्राफी को भी हमने कवर कर दिया है। ऑलमोस्ट चार पांच वीडियोज़ उसकी बची हैं। अगर आपने नहीं देखा है तो आप प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ पर Lucent GK ज्योग्राफी करके एक पूरी की पूरी प्लेलिस्ट बनी है, जिसमें अराउंड थर्टी फाइव वीडियोज़ या थर्टी सेवन वीडियोज़ के करीबन होंगे। आप जाके सारी की सारी देख के वीडियो एकदम अपना जो बेसिक्स है वो एकदम क्लियर कर सकते हैं। फिलहाल अभी बात करते हैं बायोलॉजी की, तो इंट्रोडक्शन कर लेते हैं दोस्तों। एक बार मैं कलर बदल देता हूँ। Okay, so first term is biology. किसको पढ़ रहे हैं हम? बायोलॉजी को पढ़ रहे हैं। तो बायोलॉजी है क्या ये जान लेते हैं। So biology is the branch of science in which living beings are studied. ठीक है, तो इसके लिए पहले देखो जो ये बायोलॉजी है, ठीक है, जो ये शब्द है क्या बायोलॉजी, ये किससे बना है? बायोस मीन्स लाइफ और लोगोस मीन्स स्टडी। तो यहीं पर ही से हमारा बन जाएगा bio means life, logos means study, यानी कि हम लाइफ की स्टडी करेंगे। तो that means ऐसी ब्रांच है, साइंस की ऐसी ब्रांच है जिसमें कि हम लाइफ यानी कि लिविंग बींग्स की स्टडी करें, उसको हम क्या कहते हैं? बायोलॉजी कहते हैं। ठीक है, तो ये चीज़ क्लियर हो जानी चाहिए कि नाम ही से बायो मीन्स लाइफ और लोगोस मीन्स स्टडी, तो इससे से बन जाता है biology means branch of science that deals with study of living beings. फिर therefore study of living life is called biology. तो ये टर्म है जो biology, it was first coined by Lamarck and Treviranus. ठीक है, लेमार्क और ट्रेविरेनस ने जो है इसको कॉइंड किया था इस वर्ड को अठारह सौ एक में। ठीक है, तो ये भी आप याद रख सकते हैं कि फर्स्ट जो ये वर्ड था बायोलॉजी, ये किसने कॉइंड किया था? लेमार्क एंड ट्रेविरेनस। ठीक है, अब बायोलॉजी दोस्तों, वैसे तो बायोलॉजी में एक ब्रॉड स्टडी है, क्योंकि लाइफ अगर हम बात करते हैं, जब लाइफ की अगर हम बात करते हैं, लिविंग बींग्स की बात करते हैं, तो endless living beings are there in earth. But basic तो एक बायोलॉजी को एक ब्रॉडर सेंस प्रोवाइड करता है, एक ब्रॉड सब्जेक्ट है बहुत ही, लेकिन बेसिक इसकी जो है वो ब्रांचेज दो ही हैं दोस्तों, ठीक है, दो ही बेसिक ब्रांचेज हैं। अब कौन कौन सी हैं वो basic branches? First one is botany and the second one is geology, zoology, ठीक है, बॉटनी और जूलॉजी, ये दो जो हैं वो बेसिक ब्रांच हैं ऑफ बायोलॉजी, और इसके अंदर बाकी और भी ब्रांचें आती रहती हैं। अब बॉटनी, बॉटनी में क्या पढ़ते हैं हम? प्लांट्स के बारे में। बायोलॉजी की ऐसी ब्रांचेज जिसमें कि हम प्लांट्स की स्टडी करते हैं, प्लांट्स के डिफरेंट एस्पेक्ट्स की स्टडी करते हैं, उसको हम बॉटनी कहते हैं। और फादर ऑफ बॉटनी कौन है? थियोफ्रेस्टस। ये भी आप याद रखना, पूछ सकता है एग्जाम में कि who is considered as the father of botany, तो थियोफ्रेस्टस। और जूलॉजी, जूलॉजी दोस्तों ऐसी ब्रांच है बायोलॉजी की जिसमें कि हम एनिमल्स की स्टडी करते हैं। तो आप यहीं से देख लेंगे जूलॉजी में Z O zoo, zoo means क्या होता है, जू में किसको रखते हैं, एनिमल्स को रखते हैं। तो जूलॉजी में क्या होता है कि एनिमल्स की स्टडी, ठीक है, एनिमल्स की स्टडी को हम जूलॉजी कहते हैं। और जैसे थियोफ्रेस्टस जो है वो बॉटनी के फादर हैं, इन, इन सिमिलर वे जूलॉजी के फादर कौन है दोस्तों, Aristotle. Aristotle is considered as the father of zoology. तो ये चीज़ आ गया आपको, बॉटनी जूलॉजी। बॉटनी में हम प्लांट्स को पढ़ेंगे, जूलॉजी में एनिमल्स को पढ़ेंगे। Father of botany Theophrastus, father of zoology zoology Aristotle, ठीक है। तो ये सारी चीज़ हो गई। अब थोड़ा सा आगे बढ़ लेते हैं। अब देख लेते हैं दोस्तों इम्पोर्टेंट टर्म्स ऑफ बायोलॉजी, यानी कि बायोलॉजी में यूज़ होने वाले इम्पोर्टेंट टर्म्स, जो भी टेक्निकल टर्म्स आप बायोलॉजी में देखेंगे या डिफरेंट डिफरेंट जो बायोलॉजी की सब ब्रांचेज है, मेन ब्रांचेज तो दो हैं, जूलॉजी और बॉटनी, बाकी इसके अंदर सब ब्रांचेज, इनके अंदर भी ब्रांचेज आती रहती हैं। जूलॉजी के अंदर कुछ ब्रांचेज आती हैं, कुछ बॉटनी के अंदर, तो वो भी हम देखेंगे। और कुछ important terms, terminology, technical terms जो कि बायोलॉजी में यूज़ होते हैं वो भी हम डिस्कस करेंगे। तो यही है सबसे बड़ी, अभी जो बड़ा सेट है, तो इसको आराम से पेशेंसली आप देखना, जो जो मोस्ट इम्पोर्टेंट होंगे वो मैं आपको बताते जाऊंगा, उनको तो आप एकदम माइंड में सेट करेंगे। बाकी दोस्तों ये बहुत सारे हैं, अगर आपके पास बुक है, आपने अपने सामने रखी है तो आप देखेंगे बहुत सारे टर्म्स आपको दिए गए होंगे, ठीक है। तो अब एक ही बार में ये याद नहीं होंगे, तो इसके लिए मेन चीज़ है रिवीजन करना। तो अब आप एक बार वीडियो देखिए, फिर इसके बाद खुद से पढ़िए, फिर अगर आपको ज़रूरत पड़ती है तो वापस से आप वीडियो को देखिए। जितना आप टच में रहेंगे इसके उतना आपको चीज़ें याद होती जाएंगी, ठीक है। और इम्पोर्टेंट जो है वो मैं अभी बताते जाऊँगा। तो first one, this is important, और इसमें है एनाटॉमी। एनाटॉमी का मीन्स क्या होता है दोस्तों? The study of internal structure of organism, यानी कोई भी ऑर्गेनिज्म है उसके जब हम इंटरनल स्ट्रक्चर की, यानी कि आंतरिक अंगों की जो स्टडी करते हैं उसको क्या कहते हैं, एनाटॉमी कहते हैं, ठीक है। तो anatomy means the study of internal structure of organism, ठीक है। तो इस तरीके से मैं रिपीट करता जा रहा हूँ दोस्तों, ताकि आपको अच्छी तरीके से अभी दिमाग में आपके सेट हो जाए। सेकेंड चीज़ है दोस्तों एग्रोलॉजी। तो एग्रोलॉजी, एग्रो की मीनिंग क्या होती है दोस्तों? एग्रो की मीनिंग होती है फार्म।
ठीक है, या आप सॉइल या फार्म एग्रीकल्चर से आप रिलेट कर सकते हैं एग्रो को। तो soil science dealing specially with the production of crops, यानी कि जो क्रॉप प्रोडक्शन से, ठीक है, क्रॉप प्रोडक्शन की किस तरीके से हम पैदावार को बढ़ा सकते हैं, किस तरीके के हम जो सीड्स हैं उनको ले जा सकते हैं, यूज कर सकते हैं ताकि हमारे जो प्रोडक्शन है वो बढ़े, तो वो सब हम पढ़ते हैं एग्रोलॉजी के अंदर। फिर आ जाता है सेकंड टर्म एग्रोनॉमी। फिर यहाँ पर एग्रो वर्ड आ गया, agro is related to agriculture या फार्म, ठीक है। तो science and technology deals with the soil management for the production of crops. पहले एग्रोलॉजी में तो हमने क्या देखा कि किस तरीके से हम प्रोडक्शन बढ़ा सकते हैं, ठीक है, क्रॉप्स को, यानी कि क्रॉप्स की जो वैरायटी है, अच्छी वैरायटी का प्रयोग करके हम किस तरीके से प्रोडक्शन बढ़ाते हैं, वो तो एग्रोलॉजी में आ गया। एग्रोनॉमी में आता है दोस्तों कि जो सॉइल है जिस पर कि क्रॉप उगाई जाएगी, सॉइल को किस तरीके से मैनेज करें कि बेस्ट प्रोडक्शन हो सके क्रॉप का, वो पढ़ते हैं हम एग्रोनॉमी में। तो ये बेसिक डिफरेंस है इसके बीच। फिर आ जाता है दोस्तों एग्रोस्टोलॉजी, ठीक है। तो एग्रोज मीन्स क्या, फार्म था, तो स्टडी ऑफ ग्रासेस, फार्म में जो ग्रासेस होंगी उनकी जो स्टडी होगी उसको क्या कहते हैं, एग्रोस्टोलॉजी कहते हैं, ठीक है। फिर थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं तो जो अगला टर्म है दोस्तों वो है आर्थोलॉजी। आर्थोलॉजी मीन्स होता है स्टडी ऑफ जॉइंट्स। जो हमारे बोन्स होती हैं, बोन्स में बोन्स जुड़ी होती हैं, यानी कि जॉइंट्स होते हैं बोन में, तो उसी की जब स्टडी करते हैं तो वो आर्थ्रोलॉजी के अंदर आती है, ठीक है। और तो इसी नेम से एक आर्थ्रो करके एक दवाई भी आती है, ठीक है, मेडिसिन भी आती है। तो आर्थ्रो मीन्स होता है जॉइंट्स, ठीक है, जॉइंट्स पेन हो जाता है बुढ़ापे में, तो उसके चलते कुछ मेडिसिन आती हैं जिनका कि नेम आर्थ्रो से ही लिखा रहता है। तो ये हो गया आर्थ्रोलॉजी, स्टडी ऑफ जॉइंट्स। फिर देख लो दोस्तों एपीकल्चर। एपीकल्चर मीन्स होता है हनी के लिए। अब शहद के लिए किसको पालेंगे, हनी बी को जब पालेंगे या रियरिंग करेंगे, उसको रखेंगे और उससे शहद निकालेंगे, इस पूरी प्रोसेस को क्या कहते हैं, एपीकल्चर कहते हैं। काफ़ी बार पूछा जाता है, इंपॉर्टेंट है, इसको तो आप एकदम सेट में रखना है। यानी कि apiculture means rearing of honey bee. अब क्यों हनी बी को रियर करेंगे, बिकॉज ऑफ हनी, हनी को ऑब्टेन करने के लिए, ये हो गया। फिर अगला है एंथ्रोपोलॉजी। एंथ्रोपोलॉजी मीन्स होता है दोस्तों, एंथ्रोप की मीनिंग आपको पता होनी चाहिए। एंथ्रोप की मीनिंग होती है ह्यूमन। एंथ्रोप एक ग्रीक वर्ड है जिसकी की मीनिंग होती है क्या, ह्यूमन होती है। तो एंथ्रोपोलॉजी में क्या पढ़ते हैं हम कि स्टडी ऑफ ओरिजिन, यानी कि ह्यूमंस का ओरिजिन कैसे हुआ, उसके बाद जब ओरिजिन हुआ आदि मानव थे, उसके बाद डेवलपमेंट कैसे हुआ, धीरे धीरे हम जो है कितनी कितनी स्टेजेस से, काफ़ी ज़्यादा स्टेजेस के बाद हम आज इतने डेवलप हुए हैं, ठीक है। जो ह्यूमोसेपियंस वर्ड यूज करते हैं वो क्योंकि काफ़ी ज़्यादा डेवलप्ड ह्यूमन है। Initially we were not developed, ठीक है, हम डेवलप नहीं थे, धीरे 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 डेवलप हुए। तो किस तरीके से हमारा ओरिजिन हुआ ह्यूमंस का, किस तरीके से हम डेवलप हुए, और हमारे यानी कि culture of past and present, हमारे पास्ट ऑफ प्रेजेंट का कंपैरिजन करना या रिलेशनशिप फाइंड करना, ये सारी चीज़ें करी जाती है एंथ्रोपोलॉजी के अंदर। यानी कि आप कह सकते हैं छोटी सी लैंग्वेज सिंपली आप कह सकते हैं study of human beings from its origin to the development, ठीक है, यानी कि पास्ट से लेके प्रेजेंट तक का ह्यूमन बीइंग का सब कुछ आ, कच्चा चिट्ठा खोलना, ये सब आ जाता है एंथ्रोपोलॉजी के अंदर। अब चलते हैं थोड़ा आगे, तो नेक्स्ट है एंथोलॉजी। एंथोलॉजी क्या होता है दोस्तों? Study of flower and flowering plant. तो यहाँ पर दोस्तों आप कंफ्यूजन मत करना, एंथ्रोपोलॉजी भी इंपॉर्टेंट है, इसको तो आप याद रख लेना, एंथोलॉजी भी इंपॉर्टेंट है दोस्तों। अब anthro, A N T H R O, anthro कहूँगा मैं, एंथ्रोप कहूँगा मैं, तो इसका मीन्स तो ह्यूमन होता है, लेकिन जो एंथो, खाली एंथो, इसमें आर नहीं लगा है अगर आप देखेंगे तो, एंथ्रो नहीं है, ये एंथोलॉजी है। तो एंथोलॉजी मीन्स जो फ्लावर होते हैं और जो फ्लावरिंग प्लांट्स होते हैं उनकी जब स्टडी की जाती है तो उसको एंथोलॉजी कहते हैं, ठीक है। तो एंथ्रोपोलॉजी में ह्यूमंस की स्टडी, एंथोलॉजी में फ्लावर्स एंड फ्लावरिंग प्लांट की स्टडी, ठीक है। तो ये भी आप याद रख लेना। फिर अगला है एंजियोलॉजी। एंजियोलॉजी में हम पढ़ते हैं दोस्तों हमारी जो नसें होती हैं, यानी कि वेन्स हैं, आर्टरीज हैं, इनके बारे में, यानी कि जो ब्लड वेस्कुलर सिस्टम है, हमारा ब्लड कहाँ फ्लो करता है, वेन्स आर्टरीज में फ्लो करता है, तो इनकी ही स्टडी को हम क्या कहते हैं, एंजियोलॉजी कहते हैं, ठीक है। तो angiology means blood vascular system और आर्टरीज और वेन्स की स्टडी को हम क्या कहते हैं, एंजियोलॉजी कहते हैं, ठीक है। जिस जिसके आगे मैं इंपॉर्टेंट कह रहा हूँ दोस्तों वो तो आप याद करके ही जाना, ठीक है। फिर आ जाता है दोस्तों एंड्रोलॉजी। एंड्रोलॉजी भी एक इम्पोर्टेंट है वैसे। एंड्रोलॉजी मीन्स होता है मेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन, ठीक है। मेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स की जब स्टडी की जाती है तो उसको क्या कहते हैं, एंड्रोलॉजी कहते हैं। और जेनिकोलॉजी मीन्स जब फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट्स की स्टडी करेंगे उसको क्या कहेंगे, जेनिकोलॉजी। और जेनिकोलॉजिस्ट जो है वो जाइनिकोलॉजिस्ट डॉक्टर होगा जो कि एसोसिएटेड होगा फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स से, या ठीक है फीमेल रिप्रोडक्टिव डिजीजेस से जो डील करेगा उसको हम जिनिकोलॉजिस्ट कहेंगे। फिलहाल andrology means male reproductive organ की स्टडी और जिनेकोलॉजी मीन्स फीमेल रिप्रोडक्टिव की। जिनेकोलॉजी वाला जी में मिल जाएगा, अभी हम ए में चल रहे हैं ये, ठीक है। आप देख रहे हैं सीरीज वाइज दी गई है बुक में, ए ए ए, ठीक है। अब ये बी वाले शुरू हो गए। बी से जो शुरू होते हैं उसमें सबसे पहला आता है दोस्तों ब्रायोलॉजी। तो ब्रायोलॉजी क्या होती है, जो ब्रायोफाइट्स होते हैं। अब ब्रायोफाइट्स क्या होते हैं वो आगे हम पढ़ लेंगे पूरा का पूरा ब्रायोफाइट्स के बारे में। फिलहाल आप याद रखो कि ब्रायोलॉजी में ब्रायोफाइट्स की स्टडी होगी, ठीक है। आगे आपको दिया गया है ब्रायोफाइट्स, टेरिडोफाइट्स, ये सारी चीज़ें।
फिर है दोस्तों बायोमेट्रिक्स। बायोमेट्रिक्स तो बहुत ही कॉमन वर्ड है आज की डेट में। तो बायोमेट्रिक्स क्या होता है दोस्तों? Statistical analysis of biological data. अब हमारा जो हम लिविंग बींग्स हैं, हमारे पास आ, आ, बहुत जो हमारे ऑर्गन्स हैं उसमें उसमें से बहुत सारा डेटा को एनालाइज करते हैं, ठीक है। जैसे कि हमारे फिंगरप्रिंट्स हो गए, फिंगरप्रिंट्स को एनालाइज कर सकते हैं, हमारी आइज़ को एनालाइज कर सकते हैं। तो ये एक प्रकार की हमारे बारे में इंफॉर्मेशन है, ठीक है, हमारे बारे में डेटा है ये। तो इसी को जब इन्हीं को इस डेटा को एनालाइज करते हैं, बायोलॉजिकल डेटा को, उसको ही क्या कहते हैं हम, बायोमेट्रिक्स कहते हैं। जैसे उंगली लगाने वाला सिस्टम आता है जिसके थ्रू हमारा आ, जो फ़ोन है वो खुलता है, ठीक है, थंब लगाते हैं या कोई भी अपनी फिंगर हम सेट करते हैं और फिंगरप्रिंट के थ्रू हमारा जो फ़ोन खुल रहा है, it is also a type of biometrics because it is using the biological data. हमारा जो फिंगरप्रिंट है it's our biological data और उसको यूज कर रहा है ये, तो ये बायोमेट्रिक्स के अंदर आ गया, ठीक है। तो बायो मीन्स जो लिविंग ऑर्गेनिजम्स हैं और मैट्रिक्स मीन्स की मेजरमेंट करना, किसी चीज़ का मेजरमेंट करना, तो इससे मिलके बनता है ये बायोमेट्रिक्स। तो I hope याद हो गया होगा, ये पूछा भी जाता है एक दो बार, तो इम्पोर्टेंट है ये भी। फिर आ जाता है biomedical engineering. Biomedical engineering means जो कि ऐसी टाइप की इंजीनियरिंग जो लिविंग पार्ट से या लिविंग बींग से डील करती है, उसको क्या कहते हैं, बायोमेडिकल इंजीनियरिंग कहते हैं। अब बायोमेडिकल इंजीनियरिंग में ऐसी प्रोडक्शन या ऐसे डिज़ाइन बनाए जाते हैं आर्टिफिशियल, ठीक है, जैसे जो हमारे लाइफ को सपोर्ट करने वाली मशीनरीज़ हैं उसको आर्टिफिशियली रूप से तैयार किया जाता है। जैसे आर्टिफिशियली लिम्स बनाए जाते हैं, आजकल आर्टिफिशियल लंग्स बना रहे हैं, ठीक है, और ऐसे ही किडनी के लिए डायलिसिस की जो प्रोसेस की जाती है वो भी एक आर्टिफिशियल किडनी की तरह काम करती है। तो वो सारा का सारा बायोमेडिकल इंजीनियरिंग क्या आता है, यानी कि जो हमारी लाइफ को सपोर्ट करने वाली मशीनरीज हैं उसको आर्टिफिशियल रूप से तैयार करने की जो स्टडी होती है वो पूरी की पूरी बायोमेडिकल इंजीनियरिंग में आ जाती है, ठीक है। फिर है दोस्तों बायोटेक्नोलॉजी। बायोटेक्नोलॉजी में क्या करते हैं, technology concerned with the living beings with wilful manipulation on molecular level. जब मॉलिक्यूलर लेवल में, ठीक है, छोटे छोटे जैसे जेनेटिक्स लेवल में या मॉलिक्यूलर लेवल में जब हम क्या करते हैं, चेंजेस लाते हैं लिविंग बींग्स को, उसको हम बायोटेक्नोलॉजी। जैसे जीन है, जीन एक क्या है, जीन है, डीएनए है, ये सारे के सारे मॉलिक्यूलर लेवल के अंदर आते हैं, मॉलिक्यूल्स के अंदर आते हैं। तो इन मॉलिक्यूल्स में जब हम चेंज करते हैं तो ये पूरा का पूरा जो चेंज आता है वो बायोटेक्नोलॉजी के अंदर आता है, ठीक है।
अब इसमें डिफरेंट जीन्स की स्टडी की जाती है, उसके बाद इसमें चेंज किया जाता है, जैसे हाइब्रिड स्पीसीज, हाइब्रिड वैरायटी ला रहे हैं हम जेनेटिक्स में चेंज करके, उनके डीएनए आरएनए में चेंज करके, वो सब बायोटेक्नोलॉजी के अंदर आ जाता है, ठीक है। फिर अगला है बैक्टीरियोलॉजी। बैक्टीरियोलॉजी नाम से ही पता चल रहा है, स्टडी ऑफ बैक्टीरिया। बैक्टीरिया की जो स्टडी होती है उसको बैक्टीरियोलॉजी कहते हैं। फिर अगला है, इंपॉर्टेंट है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, बहुत बार पूछा जाता है दोस्तों, साइटोलॉजी। साइटोलॉजी, साइटो जो ये वर्ड है दोस्तों, ये ग्रीक वर्ड है जिसकी की मीनिंग होती है सेल। तो cytology means study of cell is called as cytology. खत्म। अब अगला चलते हैं दोस्तों, क्रायोबायोलॉजी। अब क्रायोबायोलॉजी में क्या होता है, it is the study of effect of low temperature on organism and their preservation. तो आपने एक टर्म शायद आपने सुना होगा, क्रायो प्रिजर्वेशन। क्रायो प्रिजर्वेशन में क्या होता है दोस्तों, जो डेड हो जाते हैं, जो, जो भी डेड बॉडी होती है उसको क्या करते हैं, स्नो के अंदर या जो आइस के अंदर जो है उसको रखा जाता है। अब आइस में क्या होता है, उसमें माइक्रोब्स या माइक्रो ऑर्गेनिजम्स नहीं फॉर्म होते हैं और इसके वजह से जो वो बॉडी है वो क्या रहती है, प्रिजर्व रहती है। जैसे कि आपने आ, हमारा फ्रिज है, ठीक है, सबके घर में फ्रिज होगा आप में, तो उसमें क्या करते हैं हम चीज़ों को रखते हैं और वो उसमें सड़ते नहीं है। क्यों नहीं सड़ते हैं? क्योंकि उसके अंदर टेम्परेचर कम होता है। टेम्परेचर कम होता है तो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स उसमें इफेक्ट नहीं दिखा पाते हैं या फॉर्मेशन नहीं हो पाता है माइक्रो ऑर्गेनिजम्स का, और जो हमारा फूड है वो प्रिजर्व रहता है। सिमिलर बेसिस पे जो है हम ऑर्गेनिजम्स को भी प्रिजर्व किया जाता है दोस्तों, किस में, लो टेम्परेचर में। तो इसी को क्या कहते हैं, क्रायोबायोलॉजी या क्रायो प्रिजर्वेशन, ठीक है। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट है, पूछ सकता है क्रायो प्रिजर्वेशन या क्रायोबायोलॉजी, तो आपको आ जाना चाहिए कि लो टेम्परेचर में किसी भी ऑर्गेनिजम्स को क्या करना, प्रिजर्व करने की प्रोसेस को क्रायोबायोलॉजी के अंदर रखा जाता है। अब अगला जो है दोस्तों वो है क्लोन। क्लोन क्या होते हैं? Clones are genetically identical individual in population, यानी कि इतनी भीड़ भाड़ में जो भी व्यक्ति आपसे जेनेटिकली आइडेंटिकल हो, ठीक है, जेनेटिकली आइडेंटिकल हो, उसको क्या कहते हैं, क्लोन कहते हैं। जैसे कि किसी की आंखें अगर सिमिलर हो जाएं, जेनेटिकली आइडेंटिफाई हो जाएंगे वो, तो वो हम कह सकते हैं दैट दे आर क्लोन, ठीक है। तो ये genetically identical individuals in a population, उसको क्या कहते हैं, क्लोन, यानी कि सेम दिखना, जिसको कि हम क्या कहते हैं, बहरूपिया आप कह सकते हैं, या मतलब जो सेम सेम दिखते हैं ना, उस चीज़ को क्या कहते हैं, क्लोन कहते हैं। एकदम ये क्लोन फ़ोन है, मतलब कि उसके जैसा सेम, जेनेटिकली आइडेंटिकल, ठीक है। दो लोग अगर आइडेंटिकल होंगे तो उनको क्लोन कहा जाता है। फिर आ जाता है अगला कार्डियोलॉजी। दोस्तों जो एक वर्ड है कार्डियो, कार्डियो वर्ड यूज किया जाता है हार्ट के लिए, ठीक है। ग्रीक वर्ड कार्डियो, is used for heart. तो ये जो कार्डियोलॉजी है, लॉजी मीन्स होता है साइंस, तो स्टडी ऑफ हार्ट, हार्ट की जब स्टडी करते हैं तो उसको क्या कहते हैं, कार्डियोलॉजी कहते हैं। और वे वो व्यक्ति जो हार्ट की स्टडी करता है या हार्ट का स्पेशलिस्ट होता है, डॉक्टर होता है, उसको क्या कहते हैं, कार्डियोलॉजिस्ट कहते हैं। ठीक है, cardio means heart, logist means जो उसका एक्सपर्ट है, तो कार्डियोलॉजिस्ट। और cardiology means study of heart. तो आपको आ जाना चाहिए, कार्डियो वर्ड देखते ही आपको पता चल जाना चाहिए कि हार्ट से संबंधित चीज़ है और इम्पोर्टेंट है, याद रख लेना। अगला आ जाता है दोस्तों डेमोग्राफी। डेमो, डेमोज जो ये वर्ड है दोस्तों, डेमोज, इसकी जो मीनिंग होती है वो होती है पॉपुलेशन या पीपल। जनरली पीपल, पीपल को हम क्या कहते हैं, group of people are called as demos. इसीलिए हम जो वर्ड यूज करते हैं डेमोक्रेसी, गवर्नमेंट फॉर पीपल, तो डेमोज जो वर्ड है उसकी मीनिंग होती है पीपल, और ग्राफी मीन्स होती है स्टडी, तो study of population is called as the demography. तो आई होप चीज़ आपको समझ में आ गई होगी। फिर अगला आ जाता है, थोड़ा आगे बढ़ते हैं तो डिफ्यूजन। डिफ्यूजन क्या होता है दोस्तों, जो भी एयर मॉलिक्यूल्स हैं या आयंस हैं वो हमेशा हायर कंसंट्रेशन से लोअर कंसंट्रेशन की ओर जाते हैं, तो उनका जो मूवमेंट होता है, ये movement from higher, from a region of higher concentration to a region of lower concentration, this is called as diffusion. जैसे मान लो कहीं पर इसे गैस लीक हो रही है, ठीक है, कोई भी गैस है अगर वो लीक होती है तो वहाँ पर बहुत सारे मॉलिक्यूल एक साथ होंगे, वहाँ पर गैस के होंगे बहुत सारे, तो वो एरिया क्या हो गया, हायर कंसंट्रेशन क्या हो गया। अब धीरे धीरे जो है वहाँ पर गैस क्या करती है, फैलना शुरू करती है। जहाँ पर लीक हुई वहाँ पर तो स्मेल रहना ठीक है, लेकिन जहाँ अगर आप थोड़ा दूरी पे भी रहेंगे तो वहाँ तक भी गैस आएगी, क्योंकि वहाँ पर लो कंसंट्रेशन है, तो धीरे धीरे जो है गैस वो लो कंसंट्रेशन की ओर आएगी। तो इसी को क्या कहते हैं, डिफ्यूजन की प्रोसेस कहते हैं। और जब यही चीज़ लिक्विड में होती है तो उसको ऑस्मोसिस कहते हैं। फिलहाल आगे देख लेंगे हम क्या होती है ऑस्मोसिस भी, ठीक है। अब चलते हैं, डिफ्यूजन तक हो गया हमारा। अब अगला है दोस्तों डर्मेटोलॉजी। डर्मेटोलॉजी मीन्स होता है, ये वर्ड डर्मा से लिया गया है जो कि लैटिन वर्ड है डर्मा, जिसकी मीनिंग होती है स्किन। डर्मा की मीन्स क्या होती है, स्किन होती है। और डर्मेटोलॉजी मीन्स स्टडी करना, किसकी, स्किन की जब स्टडी करते हैं तो उसको डर्मेटोलॉजी कहते हैं। और जो स्किन स्पेशलिस्ट होता है यानी कि स्किन का जो डॉक्टर होता है उससे हम क्या कहते हैं, डर्मेटोलॉजिस्ट, ठीक है, डर्मेटोलॉजिस्ट कहते हैं। और study of skin is called dermatology. तो डर्मा जो ये वर्ड है वो स्किन के लिए यूज किया जाता है। अब अगला है तो ये इंपॉर्टेंट है, ये भी डर्मेटोलॉजी, ये पूछा जा सकता है। फिर है डेंडोक्रोनोलॉजी। डेंडोक्रोनोलॉजी ये भी एक मोस्ट इंपोर्टेंट आप लिख दो या इंपॉर्टेंट लिख लो और इसको याद कर लो। बेसिकली डेंडोक्रोनोलॉजी क्या होता है दोस्तों, counting and analysing annual growth ring of trees, ठीक है। जैसे आपको, आपने हमेशा से सुना होगा जो ट्रीज होती हैं, जो पेड़ होते हैं, उनकी हमें एज आइडेंटिफाई करनी है तो कैसे हम करते हैं, जब उनको काटा जाता है तो उसमें जो, जैसे ये ट्री है ये इस तरीके का ट्री है ये, और यहाँ पर उसमें बहुत सारे ऐसे रिंग्स होते हैं, बहुत सारे रिंग्स होते हैं, ठीक है, ट्री में। तो इन रिंग्स को जब हम काउंट करते हैं तो उससे हम क्या करते हैं, एज का पता लगा देते हैं कि कितनी एज का होगा, जितने अमाउंट, जितने नंबर ऑफ रिंग्स उसमें होंगे उस पेड़ में उतनी उसकी एज होगी। तो इसी प्रोसेस को क्या कहते हैं, डेंडोक्रोनोलॉजी कहते हैं, कि analysing the annual rings of the tree to know its age, यानी कि उसकी उम्र जानने के लिए हम जो वो रिंग्स को काउंटिंग करते हैं वो उसी को हम क्या कहते हैं, डेंडोक्रोनोलॉजी कहते हैं। अब अगला जो टर्म है दोस्तों वो है ecology, study of inner relationship between living and the environment. जितने भी लिविंग बींग्स हैं, चाहे वो प्लांट्स हों, एनिमल्स हों, ह्यूमंस हों, उनका और उनके इन्वायरमेंट के बीच जो रिलेशनशिप रहता है उसको हम इकोलॉजी में पढ़ते हैं। जैसे हम लिविंग बींग्स हैं, हमारे ऑक्सीजन लेवल क्या है, कितना चाहिए, नाइट्रोजन कितना चाहिए, कितने ट्रीज़ हमारे चाहिए, हमारे ट्रीज़ होने चाहिए, हमारे अराउंड और भी एनिमल्स होने चाहिए। तो ये सारे के सारे किसके अंदर आ जाते हैं, इकोलॉजी, यानी कि जो लिविंग बींग्स हैं और उनका जो एनवायरनमेंट है उनके बीच जो इंटर रिलेशनशिप है इकोलॉजी के अंदर पढ़ते हैं उसको। फिर आ जाता है इवोल्यूशन। इवोल्यूशन मतलब कि इवॉल्व होना, ठीक है, इवॉल्व होना यानी कि विकसित होना। तो इवोल्यूशन में क्या पढ़ते हैं दोस्तों कि हम लाइफ की ओरिजिन कैसे हुई, उसके बाद वेरिएशन किस तरीके से बदलाव आए, and formation of new species, ठीक है। तो सबसे पहले ओरिजिन ऑफ लाइफ, उसके बाद क्या क्या वेरिएशन यानी कि बदलाव आए और उन बदलाव से किस तरीके से हम क्या हुए, इवॉल्व हुए, एक नई स्पीसीज बनी, ठीक है, एक नई स्पीसीज में विकसित हुए। तो ये सारी चीज़ें हम इवोल्यूशन के अंदर पढ़ लेते हैं। फिर आ जाता है दोस्तों एम्ब्रायोलॉजी। एम्ब्रायोलॉजी में बेसिकली हम पढ़ते हैं अबाउट जो फर्टिलाइजेशन, ठीक है। फर्टिलाइजेशन मीन्स जैसे जो फर्टिलाइजेशन ऑफ एग, एग का फर्टिलाइजेशन हो गया, उसके बाद जाइगोट फॉर्मेशन होता है, आपको पता होगा फीमेल बॉडी के अंदर, ठीक है। जो है एग जब फर्टिलाइज हो जाता है, जब स्पर्म उसमें पहुंच जाता है और जब एग फर्टिलाइज हो जाता है और उसके बाद क्या फॉर्मेशन होता है, जाइगोट फॉर्मेशन होता है और फाइनली जो है एम्ब्रायो का डेवलपमेंट होता है। तो ये सारा का सारा जब तक एम्ब्रायो डेवलप होता है ये सारी की सारी स्टेज हम पढ़ते हैं किसमें, एम्ब्रायोलॉजी में, ठीक है। फिर आ जाएगा तो आप कह सकते हैं जब बच्चा एम्ब्रायो के अंदर होता है उसकी जो स्टडी रहती है वो सारी की सारी एम्ब्रायोलॉजी में आ जाती है। फिर आ जाता है यूजेनेटिक्स। तो अभी देखो ये तीन वर्ड है यहाँ पर, एक है यूजेनेटिक्स, एक है यूथेनिक्स और यूफेनिक्स, तीनों को एक साथ समझते हैं। सबसे पहले जो ये वर्ड है दोस्तों U, E U, E U जो ये आगे लिखा गया है, ई यू, यू की जो मीनिंग है वो है टू बेटर, यानी कि बेटर करना, इम्प्रूव करना।
ठीक है। तो यूजेनिक्स यानी कि बेटर करना किसको, जीन, जेनिक्स से क्या आता है, जीन्स आता है, यानी कि हमारे जो जेनेटिक्स हैं उसको बेटर करके ताकि हम इम्प्रूव कर सकें किसको, ह्यूमन रेस को। तो यही है study of the factors connected with the improvement of human race, यानी कि जेनेटिक्स को इम्प्रूव करके उनको बेटर करके किस तरीके से हम ह्यूमन रेस को इम्प्रूव कर सकते हैं, ये चीज़ आती है यूजेनिक्स में। क्योंकि आपने देखा होगा जो हमारे डिजीजेज होते हैं, कुछ जेनेटिक डिजीजेज होती हैं जो कि एक जीन से दूसरे जीन में ट्रांसफ़र होते हैं, ठीक है। तो किस तरीके से हम जीन को ही इम्प्रूव कर दें ताकि वो डिजीज ही आगे ट्रांसफ़र ना हो, ठीक है, और ह्यूमन जो रेस है वो इम्प्रूव हो जाए, डिजीज़ फ्री होगी तो अपने आप इम्प्रूव होगी। तो इस तरीके की जो भी जेनेटिक्स को बेटर करने की या इम्प्रूव करने की जो चीज़ें होती हैं वो यूजेनिक्स के अंदर आती है। सिमिलरली दूसरा टर्म है यूथेनिक्स। यूथेनिक्स में भी बेटर करेंगे लेकिन जीन को नहीं, किसको, इन्वायरमेंट को, इन्वायरमेंटल कंडीशन को बेटर करेंगे ताकि जो ह्यूमन बींग्स है उनका क्या हो सके, इम्प्रूवमेंट हो सके। For the sake of improvement of human beings we need to improve the environmental condition and study of this thing comes under euthenics, ठीक है। कि इन्वायरमेंट जैसे अगर पॉल्यूशन फ्री इन्वायरमेंट होगा तो हमारी जो ह्यूमन बींग्स हैं हम अच्छी तरीके से डेवलप होंगे, हमारी एज ज़्यादा होगी, तो ये सारा का सारा आ जाता है यूथेनिक्स के अंदर। फिर है यूफेनिक्स। यूफेनिक्स क्या है दोस्तों कि कोई भी जेनेटिकली एबनॉर्मल है, ठीक है, जैसे कोई भी बंदा है, कोई भी इंसान है, वो क्या है जेनेटिक, कोई भी जानवर है, कुछ भी चीज़ है, वो जेनेटिकली अगर एबनॉर्मल है, लेकिन अगर उसको कुछ ऐसी इन्वायरमेंटल कंडीशन में डाल दें जहाँ पर वो जो है, जो जीन डिफेक्टेड है वो अपने को एक्सप्रेस ही ना कर पाए, तो उस टाइम पे तो हम उसको बचा लेंगे, ठीक है। वैसे तो जेनेटिकली एबनॉर्मल है, लेकिन कुछ ऐसी इन्वायरमेंटल सिचुएशन में हम अगर डाल दें उसे जहाँ पर जो ये एबनॉर्मेलिटी है वो एकदम ख़त्म हो जाए, तो इसी चीज़ को हम क्या कहते हैं, यूफेनिक्स कहते हैं। यूफेनिक्स में क्या होता है, जो ये जेनेटिकली एबनॉर्मेलिटी है इससे बचने के लिए हम इन्वायरमेंटल, इन्वायरमेंटल कंडीशंस को या इन्वायरमेंट को ऑल्टर कर देते हैं, बदल देते हैं, ठीक है। तो इसी को क्या कहते हैं, यूफेनिक्स कहते हैं, यानी कि बेटर कर देना इन्वायरमेंटल कंडीशन को to, to improve the defects that are coming from the genetically abnormality, genetical abnormality, ये आ जाएगा यूफेनिक्स में। फिर चलते हैं दोस्तों इथनोलॉजी। इथनोलॉजी मीन्स क्या होता है, study of science dealing with different races of human. अब आपको पता है जैसे हम ह्यूमन बींग्स हैं, we all are human beings, but हमारी भी डिफरेंट डिफरेंट रेसेस रहती हैं, ठीक है। कुछ आ, हम जैसे हम इंडियन हैं तो हमारी अलग अलग रेसेस होंगी, ऐसे अमेरिकन में अलग, जैसे आपने ब्लैक और वाइट, ये भी तो डिफरेंट रेसिज्म, जिसको हम आज हम टर्म क्या कहते हैं, रेसिज्म कहते हैं, यानी कि डिफरेंट डिफरेंट रेसेस पे लोगों को क्लासीफाई करना, इसको क्या कहते हैं, रेसिज्म कहते हैं। तो ऐसे ही डिफरेंट डिफरेंट रेस हैं, जैसे कि कुछ ब्लैक्स वाइट्स इस तरीके के रेसेस। ऐसे ही इंडिया में जैसे आर्यन रेस, इस तरीके की रेसेस होती हैं, द्राविड्स, ये सारी की सारी क्या है, रेसेस हैं। तो जब इन रेसेस की जो डिफरेंट रेसेस की स्टडी की जाती है, इसको क्या कहते हैं, एथनोलॉजी कहते हैं, ठीक है। फिर आ जाएगा एथोलॉजी। एथोलॉजी में study of animal behaviour in their natural habitats, यानी कि जब कोई भी एनिमल उनके नेचुरल हैबिटेट में होता है तो उनका बिहेवियर की जब हम स्टडी करते हैं वो आज वो आ जाती है किसके अंदर, एथनोलॉजी के अंदर। तो एथोलॉजी के अंदर, तो एथनोलॉजी में dealing with different races of human, और एथोलॉजी में, ठीक है, एन का अंतर है दोनों में, इसमें एन आ गया तो एथनोलॉजी बना दिया जिसमें कि डिफरेंट रेसेज ऑफ ह्यूमन्स की स्टडी करेंगे, और एन को हटा दो तो एथोलॉजी जिसमें कि animal behaviour in their natural habitats, animal behaviour के बारे में पढ़ेंगे एथोलॉजी में, ठीक है। फिर आ जाता है अगला एटियोलॉजी। एटियोलॉजी में हम स्टडी करते हैं कॉजेटिव एजेंट ऑफ डिजीज़, यानी कि कोई भी डिजीज़ है, कोई भी बीमारी है, उसके कॉजेटिव एजेंट क्या है वो चीज़ हम पढ़ते हैं एटियोलॉजी में। जैसे आपको कोल्ड हो जाता है, जुकाम हो जाता है, बुखार हो जाता है, तो उसका क्या, वो किस कारण से हो रहा है, उस क्या कोरोना वायरस के कारण से हो रहा है, क्या राइनो वायरस के कारण हो रहा है, या निमोनिया के कारण हो रहा है, pneumonia is also virus no. तो ये सारी चीज़ें, तो ये इनके कॉजेटिव एजेंट क्या हैं, इनकी जब हम स्टडी करते हैं डिजीजेस के कॉजेटिव एजेंट की, तो उसको क्या कहते हैं, ये पढ़ते हैं हम किसके अंदर, एटियोलॉजी के अंदर, ठीक है। फिर आ जाता है अगला बहुत ही इंपॉर्टेंट, तो ये भी एटियोलॉजी भी दोस्तों काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो अगला है एंटोमोलॉजी। एंटोमोलॉजी में हम इंसेक्ट्स की स्टडी करते हैं। किसकी स्टडी करते हैं, इंसेक्ट्स की, यानी कि कीड़े मकोड़ों की स्टडी को क्या कहते हैं, एंटोमोलॉजी कहते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट है, याद कर लेना इसको। याद आप ऐसे भी कर सकते हैं, यहाँ पर देखो फर्स्ट में E N T, E N T का यूज कर रहे हैं तो एंट, और हमारी ए एन टी, एंट क्या होती है, एंट यानी कि चींटी को हम क्या बोलते हैं, एंट कहते हैं, और चींटी क्या है, एक इंसेक्ट है, तो ये ई एन टी भी वैसा ही साउंड कर रहा है, चींटी आंट का जैसा। तो इससे आप याद रख सकते हैं कि इंसेक्ट की स्टडी को क्या कहते हैं, एंटोमोलॉजी कहते हैं। अब अगला देख लेते हैं। अब आगे चल के जो सबसे पहला टर्म है वो है एक्सोबायोलॉजी। एक्सोबायोलॉजी क्या होती है दोस्तों, study of possibility of life in space, यानी कि एक होता है इन, इन मीन्स अंदर, एक्स मीन्स बाहर, एक्सो मीन्स बाहर की तरफ को। तो बायोलॉजी क्या थी हमने पढ़ा था, अभी बायोलॉजी हमने फर्स्ट में ही देखा कि जो लाइफ है या लिविंग बींग्स है उनकी स्टडी को हम क्या कहते हैं, बायोलॉजी। तो बायोलॉजी वर्ड तो हमें समझ में आ गया, एक्सो मीन्स बाहर, तो बाहर के लिविंग बींग्स की जब हम स्टडी करेंगे तो उसको एक्सोबायोलॉजी कहेंगे। अब वो बाहर की बात किसकी कर रहे हैं, आउट ऑफ अर्थ, यानी कि स्पेस में जब हम पॉसिबिलिटी ऑफ लाइफ या पॉसिबिलिटी ऑफ लिविंग बींग्स को पढ़ते हैं तो वो किस में आता है, एक्सोबायोलॉजी में आ जाता है। अगला है फ्लोरिकल्चर। फ्लोरिकल्चर में आपको पता चल जाएगा cultivation of plant for flower बहुत ही इंपॉर्टेंट है फ्लोरिकल्चर। और यहाँ पर आपको जो फ्लोरी है ये कहीं ना कहीं साउंड कर रहा है किसकी तरह, फ्लावर की तरह, तो फ्लोरिकल्चर से आपको आ जाएगा cultivation of plants for flower, यानी कि फ्लावर्स को पाने के लिए, फूलों को पाने के लिए जब प्लांट्स को कल्टीवेट किया जाता है उसको फ्लोरिकल्चर कहते हैं। और काफ़ी ज़्यादा आजकल फ्लोरिकल्चर को क्या किया जाता है, प्रमोट किया जाता है। फिर अगला है दोस्तों फूड टेक्नोलॉजी। फूड टेक्नोलॉजी क्या है, scientific process for preservation, storage and transportation of food. तो फूड टेक्नोलॉजी में आपको जो अनाज यानी कि जो क्रॉप्स हमारे फार्म्स से निकल गए उसके बाद किस तरीके से उनको प्रोसेसिंग करना है, उनको प्रिजर्व यानी कि संभाल के कैसे रखें, उनको स्टोर कैसे करें और उनको एक दूसरे एक जगह से दूसरी जगह कैसे ट्रांसपोर्ट हो करें क्रॉप्स को, उनको ख़राब हुए बिना, ये सारी चीज़ें हम किस में करते हैं, फूड टेक्नोलॉजी में। ठीक है, तो अभी फूड टेक्नोलॉजी से रिलेटेड हमारे इंडिया में काफ़ी इश्यू चल रहा है दैट हमारे क्रॉप्स काफ़ी ज़्यादा हैं बट हमारी जो फूड प्रिजर्वेशन की टेक्नोलॉजी है ये कुछ वीक चल रही है, तो किस तरीके से हम प्रिजर्वेशन करें, तो इसके लिए हमें फूड टेक्नोलॉजी पे ध्यान देने की काफ़ी ज़्यादा ज़रूरत है। ठीक है, फिर आ जाता है दोस्तों फॉरेंसिक साइंस। फॉरेंसिक साइंस आपको सीधा सीधा सीआईडी अगर आप देखते होंगे तो उसमें ही आपको फॉरेंसिक लेबोरेटरी कहते हैं, ठीक है, सालुके वाली, तो उससे ही आपको आ जाएगा। फॉरेंसिक साइंस में क्या होता है दोस्तों, इस प्रकार ये साइंस की एक ऐसी ब्रांच है जिसमें कि हम एनालाइज करते हैं और facts and evidence to identify the criminal act, यानी कि जैसे कोई क्रिमिनल है उसने क्या एक्टिविटी करी, जो काम सालुके करते हैं, ठीक है, सीआईडी में वही वाला है सेम चीज़ कि वो क्या फैक्ट और एविडेंस फाइंड करता है based on the dead body जो भी होती है या जो पर्सन है उसके हाथों के निशान ढूंढना, इस टाइप की चीज़ें ढूंढ के एविडेंस इकट्ठा करना फॉर क्रिमिनल पर्पज़, तो ये सारे के सारे आ जाते हैं फॉरेंसिक साइंस के अंदर। आपको ये अच्छी तरीके से आता होगा सबको। ठीक है, अगला है दोस्तों फिशरी। नाम इसे पता चल रहा है फिशरी, तो catching, breeding and rearing and marketing and marketing of fishes, यानी कि फिशेस से रिलेटेड जो भी उनकी कैचिंग करना है, ब्रीडिंग करना है, उनको रेयर करना है, वो सारा फिशरी के अंदर आ जाता है। अब आ जाता है अगला दोस्तों फॉरेस्ट्री। नाम से ही पता चल रहा है फॉरेस्ट के डेवलपमेंट एंड मैनेजमेंट को क्या कहा जाता है, फॉरेस्ट्री कहते हैं। तो forestry is development and management of forest. अगला है दोस्तों फर्मेंटेशन। फर्मेंटेशन क्या होती है, the process of incomplete oxidation that occur in microbes and other self, cells in absence of oxygen leading to the formation of ethyl alcohol। यानी कि जब ऑक्सीजन की एब्सेंस में इनकम्प्लीट ऑक्सीडेशन कराई जाती है, ठीक है, ऑक्सीजन बिल्कुल नहीं होगी, एब्सेंस रखा जाएगा, ऑक्सीजन को उसमें नहीं जाना दिया जाएगा, जिसके कारण क्या होगा, इनकम्प्लीट ऑक्सीडेशन होगा किसमें, माइक्रोब्स में, और इसके कारण इथाइल अल्कोहल का निर्माण होता है। ठीक है, तो इस प्रोसेस को कहते हैं फर्मेंटेशन कहते हैं, यानी कि ऑक्सीजन के एब्सेंस में किसी भी माइक्रोब्स को इनकम्प्लीट ऑक्सीजन ठीक है, इनकम्प्लीट ऑक्सीजन देना जिससे कि इथाइल अल्कोहल का निर्माण हो जाए, इस प्रोसेस को फर्मेंटेशन कहते हैं। और जो ये फर्मेंटेशन की प्रोसेस होती है, इस इथाइल अल्कोहल जो ये बनता है इसमें, इसको हम बियर में, अल्कोहल बियर में, लिकर में, इन सारी चीज़ों में इसको यूज करते हैं। बहुत जगह इथाइल अल्कोहल का यूज होता है और फर्मेंटेशन की जो ये फर्मेंटेशन है वो इसीलिए इम्पोर्टेंट प्रोसेस है, ठीक है। फिर अगला आ जाता है दोस्तों जेनेटिक्स। जेनेटिक्स मीन्स क्या होता है? The variation and transmission of hereditary characters from parents to the young ones. Genetics में हम स्टडी करते हैं दोस्तों about the variation, changes and the characters transmission, ठीक है। कैरेक्टर्स जो कि हमारे पेरेंट्स से हम में जो कैरेक्टर्स आए हैं, हमारे वेरिएशन बदलाव आए हैं हम में, या कुछ जो कॉमननेस है वो जो आई है, वो सब हम जेनेटिक्स में करते हैं। तो इसमें हम क्या जीन्स की स्टडी करते हैं और जीन्स से हमारे कैरेक्टर्स का पता चलता है और इससे हम पता लगाते हैं कि पेरेंट्स यानी कि एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन में कितने जो कैरेक्टर्स हैं वो ट्रांसफ़र हुए हैं और अगर चेंजेस आए हैं तो किस प्रकार के चेंजेस आए हैं। ये सारा का सारा जीन रिलेटेड चीज़ें जेनेटिक्स में पढ़ते हैं। फिर आ जाता है दोस्तों ग्रोथ। ग्रोथ आप, आपको पता होगा दोस्तों, हम ये बहुत कॉमन वर्ड है ग्रोथ, कि हम क्या कहते हैं कि चाइल्डहुड स्टेज से हम यंग में ग्रो हो गए हैं। तो ग्रो मीन्स क्या होता है दोस्तों? To increase in weight, volume and size of organism. यानी कि कोई चिल्ड्रन है, अच्छा अब जैसे पाँच साल का चिल्ड्रन है, बाद में वो अठारह बीस साल का हो गया, तो उसमें उसके किस किस में बदलाव आएगा? वेट में बदलाव आएगा, उसके वॉल्यूम में, आकार में, साइज, ठीक है, shape, size, volume, weight, height, इन सब में जो इंक्रीज आएगा इसी को क्या कहते हैं दोस्तों? ग्रोथ कहते हैं। फिर आ जाता है जेनेटिक इंजीनियरिंग। जेनेटिक इंजीनियरिंग में आपको बता लिया, जीन मतलब आपको बता लिया जो ऐसे फैक्टर्स होते हैं जो कि कैरेक्टर्स और वेरिएशन के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं। तो जेनेटिक्स तो क्या होता है दोस्तों, कभी-कभी जीन में क्या हो जाता है, कुछ डिफेक्ट भी होते हैं। कई बार जीन जो है वो डिफेक्टेड होते हैं, जिसके कारण जो है बीमारियां जो है वो जेनेटिकली ट्रांसमिट हो जाती हैं। तो उनको रोकने के लिए हम जीन को क्या करते हैं, मैनिपुलेट करते हैं, उसको चेंज करने की कोशिश करते हैं, ठीक है, ताकि ऑर्गेनिजम्स को क्या कर सकें, इम्प्रूव कर सकें। तो ये सारी चीज़ें यानी कि जीन को मैनिपुलेशन करना, जीन को चेंज करना, इम्प्रूव करना, ये सारी चीज़ें आ जाती हैं जेनेटिक इंजीनियरिंग के अंदर, ठीक है। फिर अगला देखो, अगला है दोस्तों जाइनिकोलॉजी। जाइन गायनेकोलॉजी हमने पहले ही डिस्कस किया, ठीक है, जब हमने एंड्रोलॉजी करके बताया था आपको कि मेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन को एंड्रोलॉजी कहा जाता है। तो ऐसे ही फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन को क्या कहा जाता है, जाइनिकोलॉजी कहा जाता है, गायनेकोलॉजी कहा जाता है। और जो डॉक्टर स्पेशलिस्ट होता है ऑफ फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन उसको क्या कहते हैं, गायनेकोलॉजिस्ट, ठीक है।
फिर आ जाता है दोस्तों जीरोंटोलॉजी। जीरोंटोलॉजी में हम किसकी स्टडी करते हैं? एजिंग की, यानी कि जब हमारी एज बढ़ती है उसी प्रोसेस को तो एजिंग कहेंगे ना। तो एजिंग से हमारी बॉडी में क्या-क्या बदलाव आते हैं, क्या-क्या इम्पैक्ट पड़ता है, किस तरीके से आजकल तो एंटी एजिंग चीज़ें बनाई जा रही हैं, किस तरीके से एज बढ़ने को रोक सकते हैं, तो ये सारी की सारी जो छुटपुट चीज़ें हैं वो सब हम जेरोंटोलॉजी में पढ़ते रहते हैं, specially helpful for the ladies. Alright, anyway आगे देखो, फिर है गैस्ट्रोएंट्रोलॉजी। तो गैस्ट्रोएंट्रोलॉजी से आपको पता चल जाना चाहिए, ठीक है। तो इसमें यहाँ पर गैस्ट्रिक, जब हम गैस्ट्रो की बात करते हैं तो गैस्ट्रो मीन्स में जैसे गैस्ट्रिक जूस, ये सारा कहाँ प्रोड्यूस होता है? स्टोमक में। तो गैस्ट्रोएंट्रोलॉजी में हम स्टोमक और इंटेस्टाइन रिलेटेड डिसऑर्डर्स की जो है वो स्टडी करते हैं, ठीक है। तो study of alimentary canal, stomach and intestine से रिलेटेड जितने भी डिसऑर्डर होते हैं वो गैस्ट्रोएंट्रोलॉजी में आएंगे। तो आपको गैस्ट्रिक जूस पता होगा कि गैस्ट्रिक जूस कहाँ रिलीज होता है, स्टमक में रिलीज होता है, तो आप यहीं से पता लगा लेंगे गैस्ट्रोएंट्रोलॉजी क्या होता है, स्टमक और इंटेस्टाइन से रिलेटेड डिसऑर्डर्स को कहा जाता है, ठीक है। अब इम्पोर्टेंट में मैं आपको बताने वाला था दोस्तों, जो ये गायनेकोलॉजी है ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। फिर आ जाता है दोस्तों, अगले दो आ जाते हैं, एक साथ निपटा देते हैं इनको। एक है हाइपरटोनिक और एक है हाइपोटोनिक। हाइपरटोनिक और हाइपोटोनिक दो अलग अलग चीज़ें हैं दोस्तों। तो इसके लिए देखो, सपोज यहाँ पर दो बीकर हैं मेरे पास, ए और बी, ए और बी, ठीक है। इसमें अब मैं कोई सॉल्यूट, इसमें हमने वाटर रखा है, वाटर क्या होगा, सॉल्वेंट है यहाँ पर, ठीक है, सॉल्वेंट है। अब इसमें हम क्या करते हैं, एक सॉल्यूट को डालते हैं, सॉल्यूट को डालते हैं। सपोज ए वाले में हम फिफ्टी ग्राम सॉल्यूट को डिज़ोल्व करते हैं ए में, और इस बी वाले बीकर में हम टेन ग्राम सॉल्यूट को डिज़ोल्व करते हैं। अब अगर वो सॉल्यूबल है तो कौन सा सॉल्यूशन दोस्तों गाढ़ा हो जाएगा, तो ए वाला सॉल्यूशन गाढ़ा हो जाएगा। क्यों? क्योंकि उसमें पाँच ग्राम सॉल्यूट है। अब ये सॉल्यूट कुछ भी हो सकता है, सॉल्ट भी हो सकता है, शुगर भी हो सकता है, जो डिजॉल्व हो जाए इस सॉल्वेंट में, ठीक है, वाटर में डिजॉल्व हो जाए। तो कौन सा गाढ़ा दिखेगा, फिफ्टी ग्राम वाला। तो इसी सॉल्यूशन को, जो कि गाढ़ा सॉल्यूशन होगा, उसको हम हाइपरटोनिक कहते हैं। और ऐसा ऐसा दूसरा टाइप का जिस जो ये बी वाला बीकर है, इसमें क्योंकि हमने सॉल्यूट कम डाला है, लोअर सॉल्यूट है, ये उतना गाढ़ा नहीं होगा, कंसंट्रेशन इसका कम होगा, इसको क्या कहते हैं, हाइपोटोनिक सॉल्यूशन कहते हैं। तो हाइपरटोनिक मीन्स जिसमें जो सॉल्यूट का अमाउंट है वो ज़्यादा होगा और जो सॉल्यूशन होगा उसका हायर कंसंट्रेशन होगा, उसको हाइपरटोनिक कहते हैं। हाइपोटोनिक में सॉल्यूट का अमाउंट कम होगा, लोअर सॉल्यूट कंसंट्रेशन, और कंसंट्रेशन भी जो है वो सॉल्यूशन में उसका कम होगा, उसको हम क्या कहते हैं, हाइपोटोनिक कहते हैं। तो I hope चीज़ें आपको आ गई होंगी। अब अगला है दोस्तों होम्योथर्मिक। होम्यो, अब इसमें दो चीज़ें हैं सीधा। होम्यो मीन्स क्या होता है दोस्तों, ब्लड, और थर्मिक मीन्स क्या होता है, हीट, हीट को हम क्या कहते हैं, थर्मा, जो वर्ड है थर्मा, तो ब्लड और हीट यानी कि वार्म ब्लडेड एनिमल्स के लिए जो है ये होम्योथर्मिक का इस्तेमाल करते हैं। यानी कि एनिमल्स हुआ have the constant body temperature are called as homeothermic, यानी कि जिनका गर्म ब्लड होगा उनको क्या कहते हैं, होम्योथर्मिक कहते हैं। तो आपको नाम ही से पता चल जाता है, इंपॉर्टेंट है, होम्यो मीन्स होता है ब्लड, तो इसीलिए जब हीमोग्लोबिन टेस्ट कहते हैं तो होम्यो इसमें ब्लड का ही मतलब है। ह्यूमो हीमोग्लोबिन टेस्ट किसके लिए करते हैं, ब्लड के लिए करते हैं ना, ठीक है। तो वो आपको पता होगा, तो ब्लड की रेडनेस वाला आपको पता होगा, उसमें हीमोग्लोबिन टेस्ट होता है, तो ह्यूमो मीन्स ब्लड होता है। तो ऐसे ही ह्यूमोथर्मिक, थर्मिक मीन्स होता है हीट और ह्यूमो मीन्स ब्लड, तो ब्लड की हीट यानी कि हॉट ब्लडेड, वार्म ब्लडेड जो एनिमल्स होते हैं जिनका कि टेम्परेचर कांस्टेंट रहता है बॉडी का, उनको क्या कहते हैं, होम्योथर्मिक कहते हैं। तो ये हो गया। अब देख लेते हैं दोस्तों आगे इसके थोड़ा बहुत। तो यहाँ पर है हिस्टोलॉजी। हिस्टोलॉजी मीन्स होता है study of tissue organisation and their internal structure with the help of microscope, यानी कि जो टिश्यू की सेल की स्टडी, दो चीज़ आप याद रखना इंपॉर्टेंट है दोनों। मैंने अभी आपको बताया था शुरू में ही साइटोलॉजी, साइटोलॉजी मीन्स होता है, साइटो मीन्स होता है सेल, यानी कि सेल की स्टडी को हम क्या कहते हैं, साइटोलॉजी कहते हैं। अब कलेक्शन ऑफ सेल या ग्रुप ऑफ सेल से क्या बनता है, टिश्यू फॉर्मेशन होता है। और जब ये टिश्यू की जो स्टडी होती है इसको हम क्या कहते हैं, हिस्टोलॉजी कहते हैं। और इसके लिए जो सेल होता है, टिश्यू होता है, इनको देखने के लिए हमें माइक्रोस्कोप की ज़रूरत पड़ती है। तो histology means study of tissue, important है, याद रखना। हाइजीन, हाइजीन मीन्स क्या होता है, क्लीनलीनेस, यानी कि साफ सफाई जो अब हम करते हैं उसको, वही सब तो हाइजीन के अंदर आता है ना। तो science of taking care of health and prevented disease through cleanness, यानी कि अपने स्वास्थ्य की देखभाल करना और बीमारियों से बचाव करना, साफ सफाई रखते हुए, ये सब आ जाता है हाइजीन के अंदर। तो अगला है हाइड्रोपोनिक्स। हाइड्रोपोनिक्स मीन्स क्या होता है दोस्तों, the growing, hydro means water, ponics means plants, ठीक है। तो the growing of plants without soil in water which contain nutrition, यानी कि इस तरीके से पौधों को ग्रो करना कि उनको सॉइल की ज़रूरत ना पड़े, बल्कि वाटर में ही वो पैदा हो जाएं, क्योंकि वाटर में भी न्यूट्रिशन होते हैं और डायरेक्ट न्यूट्रिशन सप्लाई उनको मिल जाता है, और वाटर में ही जो पौधे पैदा हो जाते हैं उनको हम क्या कहते हैं, हाइड्रोपोनिक्स कहते हैं। जैसे कि आपके घरों में, कुछ लोगों के घरों में होगा मनी प्लांट, ठीक है, मनी प्लांट को वाटर में लगाया जाता है, उसके लिए सॉइल की ज़रूरत नहीं होती है। और बाकी बहुत सारे और भी एक्वेटिक प्लांट्स खास करें वो सारे के सारे क्या होते हैं, हाइड्रोपोनिक्स होते हैं, क्योंकि समुद्र के अंदर मिट्टी तो आपको मिलेगी नहीं, तो उसमें जो प्लांट्स होते हैं बेसिकली वो मैक्सिमम हाइड्रोपोनिक्स होते हैं, ठीक है। फिर आ जाता है अगला हेमेटोलॉजी। हेमेटोलॉजी फिर से ही देखो, ये हेमो वर्ड आ गया, हेमो मीन्स होता है ब्लड, तो study of blood in health and diseases, ठीक है। तो ब्लड की जब स्टडी करते हैं जानने के लिए कि किसी बंदे की हेल्थ कैसी है, किसी बंदे के आ, मतलब डिजीज़ को जानना है, तो उसके लिए हम ब्लड का जो टेस्ट करते हैं वो सब हेमेटोलॉजी के अंदर आता है। जैसे कि सपोज कोई डिजीज़ होता है तो उसके लिए क्या करते हैं, हम ब्लड टेस्ट करते हैं। तो ब्लड टेस्ट कर रहे हैं, डिजीज़ तो हमारे शरीर में है, लेकिन हम सिर्फ ब्लड को ले जाके पता लगा दे रहे हैं कि शरीर में क्या दिक्कत है, तो ये आ जाता है हेमेटोलॉजी में, यानी कि ब्लड से हेल्थ और डिजीज़ का पता लगाना इज कॉल्ड एज हेमेटोलॉजी। तो आगे चलते हैं, अगला है दोस्तों हेपेटोलॉजी। अब जो हेपेट हैप्पी वर्ड है ये लीवर के लिए प्रयोग करते हैं, and study of liver is called as the hepatology. तो हेमियो मीन्स ब्लड और हेपेट जो वर्ड है उसके लिए लीवर के लिए यूज़ करते हैं, तो hepatology is study of liver. फिर है दोस्तों एक्थियोलॉजी। तो एक्थियोलॉजी बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, और हेमेटोलॉजी इंपॉर्टेंट है यहाँ पर, हाइड्रोपोनिक्स यहाँ पर इंपॉर्टेंट है, तो ये सब आप याद रखना। और हेपेटोलॉजी, ये चार के चार इंपॉर्टेंट है। तो इक्थियोलॉजी मीन्स होता है दोस्तों फिशेस की, यानी कि मछलियों की जब हम स्टडी करते हैं तो उसको इक्थियोलॉजी कहा जाता है। तो ये भी आप याद रखना, ichthyology is study of fishes, hepatology is study of liver, haematology means study of blood for finding health and for the purpose of health and diseases, hydroponics ऐसे प्लांट्स जो वाटर में ही जो है वो पैदा हो जाते हैं उनको हाइड्रोपोनिक्स कहते हैं। तो ये चार के चार आप याद रखना। अगला है दोस्तों इम्यूनोलॉजी, कोई आई थिंक दिक्कत नहीं होगी। इम्यून सिस्टम की जब हम स्टडी करते हैं, ठीक है, अब इम्यून सिस्टम तो उसको क्या कहते हैं, इम्यूनोलॉजी कहते हैं। इम्यून सिस्टम का काम क्या होता है, to resist the body from the diseases, यानी कि बीमारियों से बॉडी को बचाना। ये काम किसका होता है दोस्तों, हमारे इम्यून सिस्टम का होता है, और इन्हीं इसी इम्यून सिस्टम की जो स्टडी होती है उसको इम्यूनोलॉजी कहते हैं। अब है दोस्तों कैलो कैलोलॉगी। कैलोलॉगी मीन्स क्या होता है, ह्यूमन ब्यूटी की स्टडी। कैलो का मतलब जो ये वर्ड है दोस्तों, ये के ए एल ओ, ये एक लैटिन वर्ड है कैलो, जिसका कि मीन्स होता है ब्यूटी, ठीक है, किस ब्यूटी, ब्यूटी को क्या कहते हैं हम, कैलो कहते हैं। तो ये यहाँ पर कैलोलॉगी है, जैसे कि कैलोग्राफी, अगर किसी की हैंड राइटिंग बहुत अच्छी है तो उसके लिए वर्ड यूज क्या करते हैं, calligraphy. Graphy means writing, calo means beautiful, यानी कि ब्यूटीफुल हैंड राइटिंग के लिए कैलोग्राफी। तो कैलो मीन्स ब्यूटीफुल और graphy means writing, beautiful hand writing हो जाएगा। अब यहाँ पर पूछा गया कैलो ब्यूटी और लॉगी मीन्स स्टडी, यानी कि study of human beauty is called calology. तो आपको ये वर्ड कैलो दिख जाए तो याद रखना इसका मीन्स होता है ब्यूटी, लॉगी मीन्स यहाँ पर स्टडी है, और कैलोग्राफी भी आपसे पूछ सकता है, इंपॉर्टेंट है, याद रख लेना। फिर है अगला मेटाजोन्स। मेटाजोन्स क्या होते हैं, जितने भी मल्टी सेलुलर एनिमल्स होते हैं उनको क्या कहते हैं, मेटाजोन्स। मल्टी सेल्यूलर मीन्स हमने पढ़ा था अभी, साइटोलॉजी मीन्स क्या कहा था मैंने, स्टडी ऑफ सेल। अब सेल, अगर अब हम सेल जो है वो दो प्रकार के होते हैं, यूनिसेलुलर एनिमल्स होते हैं और मल्टी सेल्यूलर। यूनिसेलुलर जिसमें सिर्फ एक सेल होता है उनको यूनिसेलुलर, सिंगल सेल से मिलके बने होते हैं, यूनिसेलुलर कहते हैं। मल्टी सेलुलर जिनके मोर देन टू सेल्स होते हैं उनको क्या कहते हैं, मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिजम्स कहते हैं। और जितने भी मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिजम्स होते हैं उनको ही हम मेटाजोन्स भी कहते हैं। अब मल्टी सेलुलर क्या है, सेल क्या है, ये सारा सा सारा का सारा आगे हम पढ़ेंगे, इसी के लिए हमने बायोलॉजी का कोर्स स्टार्ट किया है। अगला है दोस्तों मोनोसियस। मोनोसियस मीन्स क्या होता है, plants which have both male and female flower. एक ही प्लांट होगा उसमें दोनों मेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन भी होंगे, फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स भी होंगे। प्लांट में ये चीज़ होती है, तो उस, उस टाइप के प्लांट को क्या कहते हैं, मोनोशियस प्लांट, यानी कि पॉलन ग्रेन्स भी होंगे उसमें, ठीक है, और जो फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट होता है वो भी उसमें होगा, स्टेम वाला, स्टेम वाले पार्ट में। और जो मेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन इसमें फ्लावर में होते हैं उसमें पॉलन ग्रेन्स वो भी दोनों प्रेजेंट होंगे, उसको क्या कहते हैं, monoecious. Mono means single, eecious means दोनों रिप्रोडक्टिव पार्ट हैं, इसलिए मोनोसियस इसको कहते हैं। फिर आ जाएगा दोस्तों मॉर्फोलॉजी। मॉर्फोलॉजी क्या होता है, स्टडी ऑफ एक्सटर्नल स्ट्रक्चर, यानी कि जो बाहरी स्ट्रक्चर है, बाहरी आवरण है, उसकी जब स्टडी करते हैं तो वो मॉर्फोलॉजी के अंदर आ जाती है, ठीक है। मॉर्फ का मतलब भी यही होता है कि एक्सटर्नल स्ट्रक्चर, ठीक है। फिर आ जाता है माइक्रोबायोलॉजी। माइक्रोबायोलॉजी में क्या होता है, स्टडी ऑफ माइक्रो ऑर्गेनिजम्स। जो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स हैं, माइक्रो ऑर्गेनिज्म मतलब सूक्ष्म सूक्ष्मदर्शी जो ऑर्गेनिजम्स हैं, जैसे कि वायरस हो गया, बैक्टीरिया, एल्गी, फंगस, प्रोटोजोआ, जो कि हमें नेक्ड आइज है, यानी कि हमारी आँखों से नहीं दिख सकते हैं, उसके लिए हमें माइक्रो स्कोप की ज़रूरत पड़ती है। उन ऑर्गेनिजम्स को क्या कहते हैं, माइक्रो ऑर्गेनिज्म, और इन्हीं की स्टडी को क्या कहते हैं, माइक्रोबायोलॉजी। यानी कि बायोलॉजी मीन्स की लिविंग स्ट्रक्चर, और जो बहुत ही सूक्ष्म है जिसको कि हम आंखों से नहीं देख सकते हैं, उनकी स्टडी को क्या कहेंगे, माइक्रोबायोलॉजी। और इसके अंदर virus, bacteria, bacteria, algae, fungi, protozoa, इन सब की स्टडी आ जाती है, ठीक है। अब अगला है दोस्तों, अगला है माइक्रोबायोलॉजी, ठीक है। तो माइक्रोबायोलॉजी क्या होता है दोस्तों, माइक्रो मीन्स माइक्रोबायोलॉजी तो हो गया, सॉरी, और इम्पोर्टेंट है ये माइक्रोबायोलॉजी। फिर है molecular biology. Molecular biology means study of molecules found in the body of living organism. हम जैसे लिविंग ऑर्गेनिजम्स हैं, हमारे अंदर जो भी मॉलिक्यूल्स, जैसे प्रोटीन के मॉलिक्यूल, कार्बोहाइड्रेट के मॉलिक्यूल्स, इन सब की मॉलिक्यूल्स की जो स्टडी होती है उसको मॉलिक्यूलर बायोलॉजी में रखते हैं। यानी कि लिविंग बॉडी के अंदर जो भी मॉलिक्यूल्स पाए जाते हैं उन मॉलिक्यूल्स की जब हम स्टडी करते हैं उसको मॉलिक्यूलर बायोलॉजी कहते हैं। फिर आ जाएगा medicine. Medicine means study of treating diseases by drugs, यानी कि ऐसे ड्रग्स जिनका इस्तेमाल करके हम किसी भी डिजीज़ को ट्रीट कर सकते हैं, डिजीज़ को ख़त्म कर सकते हैं। जब उन ड्रग्स की जो स्टडी होती है वो किस में आती है, मेडिसिन कहते हैं उसको, ठीक है। तो medicine means the drugs that is the study of those drugs which are used to treating the disease are called as medicine. तो यहाँ पर हमको मेडिसिन पता ही होगा, दवाइयाँ जिसको हम कहते हैं। फिर है मैमोग्राफी। मैमोग्राफी क्या होती है दोस्तों? Branch of science which deals with the breast cancer, यानी कि जो ब्रेस्ट स्तन कैंसर होता है उसके आ, उसका जो टेस्ट होते हैं उन सबको, वो सब आते हैं कि इसके अंदर, मैमोग्राफी के अंदर, ठीक है। तो ये ब्रेस्ट कैंसर रिलेटेड जो भी टेस्ट होते हैं उनकी जो स्टडी होती है जिस साइंस के अंदर, उसको हम मैमोग्राफी कहते हैं। इम्पोर्टेंट है, याद रखना, पूछ सकता है। फिर आ जाता है दोस्तों माइकोलॉजी, मोस्ट इम्पोर्टेंट इसको मैं कहूँगा, बहुत सारे एग्जाम्स में आपको देखने को मिल जाएगा। माइकोलॉजी क्या होता है दोस्तों? स्टडी ऑफ फंगी या study of fungi is called as the mycolo mycology. तो mycology means study of fungi, याद रखना है, एकदम से पूछ सकता है। फंजाई या फंगी, इसकी स्टडी को माइकोलॉजी कहते हैं। अब है दोस्तों अगला है मिर्मिकोलॉजी। मिर्मिकोलॉजी क्या होता है दोस्तों? स्टडी ऑफ आंट, यानी कि जो चींटी होती है उसकी जो स्टडी होती है उसको क्या कहते हैं? मिर्मिकोलॉजी कहते हैं। क्या कहते हैं? एक स्पेसिफिक अगर हम आंट यानी कि चींटी की स्टडी कर रहे हैं तो मिर्मिकोलॉजी के अंदर आएगा, और अगर हम बहुत सारे इंसेक्ट की स्टडी कर रहे हैं तो वो एंटोमोलॉजी के अंदर आएगा। मैंने बताया था एंटोमोलॉजी को कैसे याद रखना है, ई एन टी से शुरू है एंटोमोलॉजी, लेकिन ई एन टी आंट जैसा लग रहा है और आंट क्या है, इंसेक्ट है, तो ये इंसेक्ट की स्टडी अगर कंबाइंड स्टडी है तो एंटोमोलॉजी के अंदर आएगा। लेकिन एक स्पेसिफिक स्टडी है सिर्फ और सिर्फ चींटियों के बारे में ही, यानी कि एंट के बारे में ही स्टडी हो रही हो, तो वो किसके अंदर आएगी? मैर्मिकोलॉजी के अंदर आएगी। फिर अगला है दोस्तों mixed farming. Mixed farming means farming along with animal husbandry. अब फार्मिंग मीन्स होता है खेती बाड़ी और animal husbandry means rearing of animals, यानी कि जानवरों को पालना, जैसे कि गाय पाली हुई है किसी ने, गोट पाली हुई है, ये सब आ जाता है एनिमल हस्बेंड्री। तो फार्मिंग और एनिमल हस्बेंड्री को अगर आप एक साथ परसुएट कर रहे हैं that means you are doing mixed farming. उसी को क्या कहते हैं? मिक्स्ड फार्मिंग, यानी कि किसी ने खेती बाड़ी भी कर रहा है और साथ ही जीव जंतु भी उन्हें पाले हुए हैं, जिससे कि इकोनॉमिक उसकी नेसेसिटी पूरी हो रही है, जैसे कि दूध बेच के या ठीक है, तो ये सारी चीज़ें आ जाती हैं मिक्स्ड फार्मिंग के अंदर। अब आ जाता है अगला nutrients. Nutrients are the chemical substance that are taken as food which are necessary for various functioning, growth and health of livings. यानी कि अगर हम कहें सूक्ष्म भाषा में इसको तो कह सकते हैं जो कि हमारे मेटाबॉलिज्म के लिए, हमारी ग्रोथ के लिए, हमारे हेल्थ के लिए इम्पोर्टेंट केमिकल सबस्टेंस होते हैं, उनको क्या कहते हैं? न्यूट्रिएंट्स कहते हैं। अब हमारी बॉडी को फंक्शन करने के लिए, ग्रो करने के लिए किस किस केमिकल्स की ज़रूरत है? प्रोटीन्स की, विटामिन्स की, आ, ओमेगा थ्री फैटी एसिड, इन सब की, ये सब क्या है, केमिकल सबस्टेंस है और इनको क्या कहते हैं, न्यूट्रिएंट्स कहते हैं। तो न्यूट्रिएंट्स मीन्स ऐसे केमिकल सबस्टेंस जो हम किसके थ्रू लेते हैं, फूड के थ्रू। फूड से हमें protein, vitamin, carbohydrate, omega three fatty acid, ये सारी चीज़ें ही तो मिलती हैं। तो यही सब क्या कहलाते हैं, न्यूट्रिएंट्स कहलाते हैं। यही है केमिकल सबस्टेंस जो कि हम फूड से लेते हैं और ये ज़रूरी है for the functioning, growth and health of our body. फिर आ जाता है दोस्तों नैनो टेक्नोलॉजी। नैनो मीन्स सूक्ष्म, टेक्नोलॉजी मीन्स टेक्नोलॉजी हुई। तो साइंस ऑफ वेरी स्मॉल, यानी कि जब हम छोटी चीज़, बहुत एक माइन्यूट मॉलिक्यूल्स की अगर मैं बात करूं, सबसे छोटे एटम्स की, एटॉमिक लेवल पे जब हम किसी चीज़ को जांचते हैं, परखते हैं, वो आ जाता है नैनो टेक्नोलॉजी में, ठीक है। जैसे हमारा कॉटन का क्लोथ है, उसकी अगर हम देखें, उसके फाइबर में जाएं, उसके नैनो फाइबर को चेक करें, तो वो चीज़ कहलाते हैं नैनो टेक्नोलॉजी। यानी कि बिल्कुल उसके एटॉमिक लेवल पे जाके चेक करना कि ये चीज़ कैसी है, किस टाइप की है, उसकी क्वालिटी को, उसकी क्वांटिटी को जांचना एटॉमिक लेवल से, उसको क्या कहेंगे, नैनो टेक्नोलॉजी कहेंगे। फिर आ जाता है दोस्तों न्यूरोलॉजी। न्यूरो मीन्स होता है नर्वस, ठीक है, तो नर्वस सिस्टम की जो स्टडी होती है उसको न्यूरोलॉजी कहते हैं। और न्यूरोलॉजिस्ट मीन्स होता है the doctor which is specialised in nervous system, उसको क्या कहेंगे, न्यूरोलॉजिस्ट कहेंगे। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, मोस्ट इम्पोर्टेंट थिंग कि न्यूरोलॉजी क्या होती है। Neurology means study of nervous system, और जो डॉक्टर होगा, स्पेशलाइज्ड डॉक्टर होगा, उसको क्या कहेंगे, न्यूरोलॉजिस्ट कहेंगे। फिर अगला है नियोनेटोलॉजी। नियोनेटोलॉजी क्या होता है दोस्तों, medical care of newborn specially the ill और प्रीमैच्योर, यानी कि जब कोई बच्चा होता है, ठीक है, सबसे पहले तो एम्ब्रायोलॉजी पढ़ा हमने कि जो एग है फिर फोइटस बनेगा, उससे क्या एम्ब्रायो फॉर्मेशन होगा। तो अब एम्ब्रायो बन गया, उसके बाद जब चाइल्ड फाइनली क्या हो जाता है, उसकी डिलीवरी हो जाती है, चाइल्ड को हम बाहर निकाल लेते हैं, तो उसके बाद जो वो न्यूबॉर्न बेबी कहते हैं हम उसको, ठीक है, तो वो बेबी है, न्यूबॉर्न बेबी है, उसको वो बीमार भी पड़ सकता है, ठीक है, या वो समटाइम्स प्रीमैच्योर होता है, यानी कि जैसे नाइन मंथ का उसका टाइम पीरियड होता है तो कुछ बच्चे सेवन एट मंथ में ही आ जाते हैं। तो इस टाइम पे जो मेडिकल केयर उन बच्चों को एक स्पेशल मेडिकल केयर प्रोवाइड की जाती है, उसी को हम क्या कहते हैं, नियोनेटोलॉजी कहते हैं, ठीक है। और नियोनेटोलॉजिस्ट होते हैं जो कि ऐसे बच्चों को देखते हैं जो कि तुरंत पैदा हुए हैं, क्योंकि उनका बहुत ही स्पेशलाइज्ड केयर करनी पड़ती है, ठीक है, क्योंकि बच्चों की ना बहुत ही सॉफ्ट होते हैं, या आप कह सकते हैं बहुत ही सेंसिटिव होते हैं, तो बहुत अच्छी तरीके से उनको अगर इल हैं या प्रीमैच्योर पैदा हुए हैं तो बहुत ही सावधानी से उनको रखना पड़ता है। ये सब आ जाता है नियोनेटोलॉजी के अंदर। फिर आ जाता है दोस्तों नेफ्रोलॉजी। नेफ्रो जो वर्ड है, नेफ्रॉन जो हमारा वर्ड है, nephron, N E P H R O N, nephron जो ये वर्ड है ये हमारा यूज किया जाता है किसके लिए, किडनी के लिए। और लॉगी मीन्स मैंने आपको बताया था स्टडी, तो किडनी की स्टडी को हम क्या कहते हैं, नेफ्रोलॉजी कहते हैं। Nephron means kidney and nephrology is the study of kidney, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। नियोनेटोलॉजी भी इंपॉर्टेंट है, न्यूरोलॉजी भी इम्पोर्टेंट है, और यहाँ पर न्यूट्रिएंट्स तो आपको पता ही था इम्पोर्टेंट ही है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं। उसके बाद है ऑस्मोसिस। तो अभी हमने एन तक के सारे के सारे पूरे कर दिए हैं और इस पार्ट में एन तक में मैं ख़त्म कर रहा हूँ। अब नेक्स्ट पार्ट में हम देखेंगे एन से आगे की चीज़ें ऑस्मोसिस वाली। तो फ़िलहाल इस वीडियो में अभी इस पार्ट में इतना ही दोस्तों। अगला पार्ट क्योंकि कंटिन्यू मैराथन सेशन है तो कंटिन्यू रहेंगे सारे के सारे पार्ट, तो आप आराम से देख लीजिएगा वो। और अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही है दोस्तों, समझ में आ रहा है कंसेप्ट, तो आप क्या कर सकते हैं, अभी आप भी थोड़ा रेस्ट ले लीजिए। अगर कंटिन्यू आप देख रहे हैं तो ये आपका रेस्ट लेने का टाइम है, इसके बाद आप आगे देखना, ठीक है। तो मैं कहना चाहूँगा दोस्तों, अच्छी लगी है वीडियो तो आप लाइक कर सकते हैं। अगर चीज़ें आपको समझ में आ रही हैं, कंसेप्ट आपके क्लियर हो रहे हैं तो वीडियो को लाइक कर सकते हैं। ऐसी ही और भी वीडियोस को देखने के लिए आप Subscribe कर सकते हैं, क्योंकि हम एक स्पेशलाइज्ड चीज़ को नहीं देखते हैं, पूरा का पूरा जी के जी एस को हम कवर करते हैं हमारे चैनल में। तो आप चाहें तो हमारे चैनल को Subscribe कर सकते हैं। और साथ ही ये वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो दोस्तों तो आप Share भी कर सकते हैं अपने अन्य मित्रों के साथ। फिलहाल आप जारी रहिए इस मैराथन के साथ, रेस्ट करना चाहते हैं तो आप ले लीजिए। नेक्स्ट वीडियो में, नेक्स्ट पार्ट में हम आगे का ऑस्मोसिस से स्टार्ट करेंगे, ओ से लेके, और फाइनली इसको ख़त्म कर देंगे इस पार्ट में, अगले पार्ट में, ठीक है। तो thank you, thank you for watching. Okay दोस्तों, सो अब आगे बढ़ाते हैं हमारे मैराथन सेशन को। तो आज हम पढ़ेंगे ओ से स्टार्ट होने वाले जितने भी आपके जो टेक्निकल टर्म्स हैं या इम्पोर्टेंट टर्म्स हैं बायोलॉजी के। अभी तक हमने फाइनली एन तक की पूरी सीरीज ख़त्म कर दी थी, ए से लेके स्टार्ट करते हुए एन की, और फाइनली हमने जो लास्ट पढ़ा था वो था क्या, अगर आपको याद हो, nephrology. So nephron is used to, used for kidney. तो नेफ्रोलॉजी क्या था, study of kidney is known as nephrology. तो आज हम फर्स्ट देखेंगे दोस्तों ओडोंटोलॉजी, ठीक है, ओ से स्टार्ट होने वाले टर्म्स में। तो ओडोंटोलॉजी मीन्स क्या होता है दोस्तों, study of teeth and gums, ठीक है। आपने सुना होगा डेंटिस्ट, ठीक है, डेंटिस्ट आपने सुना होगा। तो जो ये वर्ड है डोंटो, ठीक है, जैसे हम डेंटिस्ट लिखते हैं तो ये जो डोंटो वर्ड है ये specially for the teeth and gums के लिए ये वर्ड इस्तेमाल किया जाता है डोंटो। तो ओडोंटोलॉजी में क्या पढ़ते हैं दोस्तों, about the teeth and gums. अगला है दोस्तों ऑस्टियोलॉजी। ऑस्टियो, ऑस्टो मीन्स क्या होता है दोस्तों, बोन्स होता है, और logy means study. So study of bones is called osteology या ऑस्टियोलॉजी, ठीक है। आपने जो बोन्स से रिलेटेड स्टडीज़ होती हैं उनको क्या कहते हैं, ऑस्टियोलॉजी कहते हैं।
फिर अगला है दोस्तों ऑन्कोलॉजी। ऑन्कोलॉजी मीन्स क्या होता है दोस्तों? Study of cancer and tumour, ठीक है। ऑन्कोलॉजी में हम कैंसर और ट्यूमर्स, इसमें इस्तेमाल होने वाली जो रेज होती हैं, ठीक है, इसमें हम किसका इस्तेमाल करते हैं? गामा रेज का बेसिकली इस्तेमाल करते हैं, एक्स रेज का इस्तेमाल करते हैं। तो ये सारी चीज़ें जो कि कैंसर और ट्यूमर्स की स्टडी में काम आती है उनको क्या कहते हैं? ऑन्कोलॉजी कहते हैं। अब अगला देख लो दोस्तों ऑब्स्टेट्रिक्स। ऑब्स्टेट्रिक्स मीन्स क्या होता है दोस्तों? Science related with care of pregnant women before and during after child birth, यानी कि जो भी प्रेग्नेंट महिलाएं होती हैं, गर्भवती महिलाएं होती हैं, उनकी जो केयर करी जाती है उससे रिलेटेड पूरी की पूरी साइंस को क्या कहा जाता है? ऑब्स्टेट्रिक्स कहा जाता है। और जो डॉक्टर डील करता है इससे उसको ऑब्स्टेट्रिशियन कहा जाता है, ठीक है। अब गायनेकोलॉजिस्ट होते हैं, गायनेकोलॉजिस्ट मीन्स जो फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन से ऑर्गन की स्टडी करते हैं या उससे रिलेटेड रहते हैं, उनको गायनेकोलॉजिस्ट कहते हैं उन डॉक्टर को। और ऑब्स्टेट्रिशियन क्या होते हैं दोस्तों? जो फीमेल की प्रेग्नेंट प्रेगनेंसी के टाइम पे जो केयर करते हैं, उनको जो सजेशंस देते हैं कि किस तरीके से उनको बेड रेस्ट लेना है, कितना उनको न्यूट्रिशन वगैरह लेनी है, कितनी उनको मेडिसिन यूज़ करनी है, ये सारी चीज़ का जो ख्याल रखते हैं ऑब्स्टेट्रिक्स ऑब्स्टेट्रिशियन रखते हैं, ठीक है। और ये पूरी जो साइंस डील करती है related to care of pregnant women, इसको हम क्या कहते हैं? ऑब्स्टेट्रिक्स कहते हैं, ठीक है। तो ऑब्स्टेट्रिक्स और ऑब्स्टेट्रिशियन ये इंपॉर्टेंट है, याद रखना। ओडोंटोलॉजी इंपॉर्टेंट है, ये भी आप याद रखना। ऑस्टियोलॉजी भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। जो जो मैं इंपॉर्टेंट कह रहा हूँ ये तो आपके दिमाग में होना ही चाहिए, ठीक है। फिर है ornithology. Ornithology means study of birds, again it's important. तो ऑर्निथोलॉजी, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर कई बंदे कंफ्यूज हो जाएंगे, ठीक है, तो ये चीज़ आप याद रखना। Ornithology means study of birds, यानी कि जिनमें हम पक्षियों की स्टडी करते हैं उसको क्या कहते हैं? ऑर्निथोलॉजी। फिर अगला आ जाता है दोस्तों ऑप्थेल्मोलॉजी। ऑप्थेल्मी, ऑप्थेल, ठीक है, जो ये ऑप्ट, जैसे हम क्या कहते हैं, जो जो हमारे ग्लासेस बनाते हैं उनसे क्या कहते हैं? ऑप्टिशियन कहते हैं। तो जो ये ऑप्ट, जो ये वर्ड आता है ऑप्ट, ये जनरली यूज़ किया जाता है फॉर our eyes related चीज़ों के लिए। So study of eyes is called as the ophthalmology, ठीक है। Ophthalmology is the study of eye और ornithology is the study of birds, तो ये भी इंपॉर्टेंट है ऑप्थेल्मोलॉजी। अगला है orthopodist. Orthopodist means diagnosis and repair of disorder of locomotory system. हमारे बॉडी में जो भी लोकोमोटरी सिस्टम है, जो हमारा स्केलेटल सिस्टम्स है, उन सब की जो स्टडी होती है उसको क्या कहते हैं दोस्तों? ऑर्थोपेडिक्स कहते हैं, ठीक है। क्या कहते हैं उसको? ऑर्थोपेडिक्स कहते हैं।
तो ये सारे के सारे हो गए ओ से रिलेटेड। सबसे पहले ओडोंटोलॉजी में आप don't, D O N T ये वाला वर्ड देखेंगे, डेंटिस्ट से मिलता जुलता वर्ड है, तो टीथ एंड गम्स की स्टडी को ओडोंटोलॉजी लिख देंगे। फिर आ जाएगा ऑस्टियोलॉजी। ऑस्टियो मीन्स होता है, जो ये ऑस्टी, जो ये वर्ड है ये बोन्स के लिए यूज किया जाता है। So study of bones is called osteology. Oncology में हम कैंसर और ट्यूमर्स के बारे में स्टडी करते हैं। ऑब्स्टेटिक्स क्या होता है, प्रेग्नेंट वुमेन से related, care of pregnant women से रिलेटेड। फिर ऑर्निथोलॉजी में हम बर्ड्स की स्टडी करते हैं। ऑप्थेल्मो, ऑप्थेल्म जो वर्ड है वो आइज के लिए, so study of eyes is called ophthalmology. फिर है orthopaedics. Orthopaedics means repair and disorder of locomotory system. आप कह सकते हैं लोकोमोटरी सिस्टम की हमारी जो स्टडी रहती है उसको हम क्या कहते हैं, ऑर्थोपेडिक्स कहते हैं। अब चलते हैं पी से स्टार्ट होने वाले वर्ड्स को समझते हैं। यहाँ पर क्या क्या है दोस्तों, पहला है phytoplankton. Phytoplankton are the microscopic organisms which, which, uh, possessively float on the surface of water. तो ऐसे माइक्रोस्कोपिक ऑर्गेनिज्म या ऐसे माइक्रो ऑर्गेनिज्म जो कि वाटर, जल की सतह पर फ्लोट करते हैं, उनको क्या कहते हैं, फाइटोप्लैंक्टन कहते हैं। आपने कई बार देखा होगा दोस्तों, एल्गीज आपने देखी होंगी। एल्गी क्या करती है, वाटर के ऊपर फ्लोट करती है और वाटर को ग्रीन कलर प्रोवाइड कर देती है। कभी-कभी रेड कलर का आपने वाटर देखा होगा तो रेड एल्गी अगर होगी तो रेड कलर का, ग्रीन एल्गी होगी तो ग्रीन कलर का वाटर बना देती है। तो एल्गी क्या है, एक माइक्रोस्कोपिक ऑर्गेनिज्म है जो कि किस में फ्लोट करता है, वाटर के सतह पर, यानी कि वाटर के सरफेस में फ्लोट करता है। तो ऐसे और भी जो भी सारे, अ, फंगस हो चाहे एल्गी हो, इस टाइप के जो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स होते हैं जो वाटर के ऊपर फ्लोट करते हैं उनको हम फाइटोप्लैंक्टन्स कहते हैं। ठीक है, अगला जो वर्ड है वो है पैरासाइट। तो ये इंपॉर्टेंट है, फाइटोप्लैंक्टन क्या होते हैं, जो कि ऐसे माइक्रोस्कोपिक ऑर्गेनिज्म जो वाटर के सरफेस में फ्लो करते हैं, सिंपल सा वर्ड। फिर अगला है दोस्तों parasite. Parasite means organisms which depend on the living organism for their food and shelter and often harm it. तो पैरासाइट ऐसे ऑर्गेनिजम्स होते हैं दोस्तों जो अपने भोजन के लिए या अपने न्यूट्रिशन के लिए किसी दूसरे लिविंग ऑर्गेनिज्म पे डिपेंड रहते हैं, उनको क्या कहते हैं, पैरासाइट। पैरासाइट का सबसे जो आसान एग्जाम्पल है दोस्तों वो है फंजाई। ठीक है, जो ये फंजाई है ये एक पैरासाइट होता है। ठीक है, ह्यूमन बॉडी में भी कभी कभार जो है वो फंजाई लग जाता है दोस्तों, और ये बहुत ईजिली छोड़ता ही नहीं है। ये फंजाई अगर किसी बॉडी में लगेगा तो वो क्या करता है कि ह्यूमन की बॉडी से ही न्यूट्रिशन को लेना स्टार्ट करता है और अपना स्प्रेड होना शुरू कर जाता है। ठीक है, और बहुत मुश्किल होता है इस फंजाई से रिलीफ पाना खास करके। ठीक है, तो ये पैरासाइट का एग्जाम्पल है। पैरासाइट का मीन्स कि होस्ट बॉडी में रहेगा और उसी से न्यूट्रिशन लेगा और ख़ुद को बड़ा करते जाएगा। इस टाइप के आपको जो पैरासाइट्स हैं वो ट्रीज़ के ऊपर भी कुछ जाल टाइप की जो लगी रहती हैं, आपने देखा भी होगा कभी, उसका भी मेरे को नाम ध्यान में नहीं आ रहा है। जो जैसे पेड़ होता है ना, ट्री होता है ये, तो ट्री की पत्तियों में जाली टाइप की लगी होती है ये, ठीक है, घास टाइप की होती है जो कि पत्तियों के ऊपर से अपना आ जाती है, बिछ जाती है, और जो भी ट्री न्यूट्रिशन लेता है वो अपना लेना शुरू करती है धीरे धीरे, ठीक है। तो ये होते हैं पैरासाइट, यानी कि जिनको हम क्या कहते हैं हिंदी में परिजीवी कहते हैं, जो किसी और पे डिपेंड करते हैं फॉर टेकिंग their food. और फंजाई बहुत अच्छा एग्जाम्पल है, जब स्किन में लग जाता है तो सारा का सारा बॉडी से न्यूट्रिशन लेना स्टार्ट कर देता है वो, ठीक है, अपना रहने खाने की व्यवस्था कर लेता है, तो इसको कहते हैं पैरासाइट, ठीक है। तो ये फूड एंड शेल्टर जो है ये कैप्चर करेंगे, फूड भी कैप्चर करेगा होस्ट बॉडी से और शेल्टर भी होस्ट बॉडी को ही बना देगा। जैसे मैं जो कह रहा हूँ ना, ट्रीज़ के ऊपर आपने देखा भी होगा उस घास का, अभी मेरे को नाम ध्यान में नहीं आ रहा है, तो वो घास क्या करती है, वो ट्री के ऊपर ही रहती है और न्यूट्रिशन भी ट्री से ही लेती है। ऐसे ही फंजाई जो है वो स्किन में ही चिपका हुआ रहता है और न्यूट्रिशन भी बॉडी से ही लेता है, होस्ट बॉडी से, ठीक है। तो ये हो गए पैरासाइट। फिर अगला है पोइकिलोथर्मिक। पोइकिलोथर्मिक मीन्स क्या होते हैं दोस्तों, ऐसे ऑर्गेनिजम्स जो क्या करते हैं, ठीक है, ऐसे ऑर्गेनिजम्स जो कि अपना टेम्परेचर, अपनी बॉडी का टेम्परेचर अपने एटमॉस्फेयर या सराउंडिंग के अकॉर्डिंग चेंज कर लेते हैं, उनको क्या कहा जाता है दोस्तों, पोइकिलोथर्मिक स्पीसीज कहा जाता है, ठीक है। और ये क्या होते हैं दोस्तों, कोल्ड ब्लडेड एनिमल्स भी होते हैं, ठीक है। तो पोइकिलोथर्मिक मीन्स ऐसे ऑर्गेनिजम्स जो अपना बॉडी का temperature according to the environment change कर लेते हैं, उनको क्या कहा जाता है, पोइकिलोथर्मिक। और बेसिकली ये कोल्ड ब्लडेड एनिमल्स होते हैं, ठीक है। जैसे इनके इसका एग्जांपल हो गया स्नेक, ठीक है, स्नेक्स या और भी कुछ रेप्टाइल्स होते हैं जो कि क्या होते हैं, कोल्ड ब्लडेड होते हैं, वो अपने बॉडी के अंदर का टेम्परेचर उनका एटमॉस्फेयर के अकॉर्डिंग चेंज होता होता रहता है। और बाकी आ जाते हैं दोस्तों वार्म ब्लडेड एनिमल्स, जैसे कि हम लोग, हमारा जो है वो जैसे ह्यूमंस है, humans are not cold blooded but we are warm blooded animals. मैंने जो कल डिस्कस किया था हमने, अगर आपको याद हो, कल हमने डिस्कस किया था about the warm blooded animals, तो उसमें मैंने बताया था कि वार्म ब्लडेड जिनको कि हम क्या कहते हैं, होमोथर्मिक कहते थे। क्या कहते थे, homeothermic, homeothermic, H O M E O, homeothermic, ठीक है। पिछले पार्ट में हमने डिस्कस किया था। तो होम्योथर्मिक क्या होते थे दोस्तों, जिनका कि बॉडी टेम्परेचर कांस्टेंट रहता था, सराउंडिंग के से कोई मतलब नहीं है। जैसे हमारा बॉडी टेम्परेचर है thirty seven degree Celsius, it is the normal body temperature, और सराउंडिंग में कितना ही भी हो लेकिन हमारा नॉर्मल यही रहेगा, and we are warm blooded animal. But cold blooded या पोइकिलोथर्मिक पोइकिलोथर्मिक में क्या होगा दोस्तों, चेंज होते रहेगा with the surrounding temperature, inner temperature change होते रहेगा सराउंडिंग के साथ। और कोल्ड ब्लडेड एनिमल्स होंगे जैसे रेप्टाइल्स, स्नेक्स वगैरह हमने देख लिया, डिस्कस कर लिया। फिर चलते हैं दोस्तों पिगमेंट क्या होता है। Pigment is a substance which absorb light of certain wavelength like chlorophyll found in the green leaves. तो पिगमेंट मतलब कोई भी एक ऐसा सबस्टेंस जो कि लाइट को एब्जॉर्ब करता हो, उसको क्या कहते हैं दोस्तों, पिगमेंट कहते हैं। मतलब कि ऐसा सबस्टेंस जो किसको एब्जॉर्ब करेगा, लाइट को एब्जॉर्ब करेगा। तो अब जब लाइट को वो एब्जॉर्ब करता है तो लाइट तो किसी ना किसी वेवलेंथ की होगी ही होगी, तो लाइट को जो सबस्टेंस एब्जॉर्ब करते हैं उनको हम क्या कहते हैं, पिगमेंट कहते हैं। जैसे अब एग्जांपल इसका है क्लोरोफिल। आपने क्लोरोफिल की डेफिनेशन अगर पढ़ी होगी किसी भी क्लास में तो क्या कहते थे, chlorophyll is a green coloured pigment that is present in the leaves and absorbs the sunlight. Sunlight को एब्जॉर्ब करने का काम करता है। तो एक सबस्टेंस है क्लोरोफिल, है कि नहीं, सबस्टेंस है जिसका काम क्या है, सनलाइट को एब्जॉर्ब करना। तो absorb light of certain wavelength में सनलाइट को कैप्चर करेगा कौन, क्लोरोफिल, और hence it is a pigment. ऐसे बहुत सारे पिगमेंट होते हैं, हमारे आई में भी पिगमेंट होते हैं जो कि लाइट को हमारी आई में एब्जॉर्ब करेगा, उसे भी हम पिगमेंट ही कहेंगे, ठीक है। फिर चलते हैं दोस्तों अगला, अगला टर्म है, अगला टर्म है दोस्तों पैलियोन्टोलॉजी। पैलियोन्टोलॉजी में हम फॉसिल्स की स्टडी करते हैं दोस्तों। तो फॉसिल्स क्या होते हैं दोस्तों, जो भी डेड एंड डिकेड या जो एनिमल्स थे, ब्यूरिड एनिमल्स थे बहुत पुराने टाइम पे, फिर क्या हुआ धीरे धीरे उनकी सॉइल की लेयर आई, अब एकदम वो पूरी तरीके से ख़त्म हो गए, फिर वो फॉसिल्स बन जाते हैं एंड फाइनली उससे ही पेट्रोलियम लाइक जो पेट्रोलियम सब्सटेंस होते हैं वो निकलते हैं। तो इन्हीं जो फॉसिल्स की स्टडी होती है उसको हम क्या कहते हैं, पेलियोन्टोलॉजी कहते हैं। फिर अगला आ जाता है दोस्तों, वो है physiology. Physiology means function of various system of organism, यानी कि हमारे जो भी बॉडी में जितने भी सिस्टम्स हैं डिफरेंट डिफरेंट टाइप के, जैसे नर्वस सिस्टम हो गया, हमारा कार्डियो सिस्टम हो गया, डिफरेंट डिफरेंट टाइप के सिस्टम है, वो किस तरीके से फंक्शनिंग करते हैं, ठीक है, और बॉडी को ज़िंदा रखते हैं, हमें फिजिकली अलाइव रखते हैं, उसी को हम क्या कहते हैं दोस्तों, उसकी स्टडी को क्या कहते हैं, फिजियोलॉजी कहते हैं। अगला है pathology. Pathology is the study of disease, effect, causal agent and transmission of pathogens. तो इसमें हम पैथोजेंस के बारे में पढ़ते हैं पैथोलॉजी में। देखिए आपने देखा भी होगा जो पैथोलॉजी लेबोरेटरीज होती हैं जहाँ पर आप ब्लड जांच कराने जाते हैं, कोई भी डिजीज़ आपको होता है तो उसकी जांच कहाँ, पैथो पैथोलॉजी लैब में होती है। तो पैथोलॉजी में हम पैथोजेंस की स्टडी करते हैं। अब पैथोजेंस क्या होते हैं दोस्तों, पैथोजेंस उन एजेंट्स को कहा जाता है जो कि डिजीज़ को फैलाने का काम करते हैं, जैसे कि वायरस, बैक्टीरिया, फंगस, ये सारे के सारे आ जाते हैं पैथोजेंस में, क्योंकि इनका काम क्या है, डिजीज़ फैलाना, यानी कि बीमारियां फैलाना। तो इसमें हम पैथोजेंस के बारे में स्टडी करते हैं और वो पैथोजेंस कैसे ट्रांसमिशन करते हैं, यानी कि एक बॉडी से दूसरी बॉडी कैसे जाते हैं और क्या कारण है उन पैथोजेंस के पैदा होने का, ये सारी चीज़ें, और उनसे क्या क्या इफ़ेक्ट होते हैं हमारी बॉडी में, ठीक है। तो मतलब एक प्रकार से आप कह सकते हैं स्टडी ऑफ डिजीज की, डिजीज़ की स्टडी होती है पूरी की पूरी। पैथोलॉजी मीन्स डिजीज़ की स्टडी की पैथो किस पैथोजन से आया है, किस प्रकार से ये पैथोजन ट्रांसमिशन हुआ है, किस प्रकार से ये जो ये पैथोजन था वो क्या हुआ है, पैदा हुआ है, और क्या इसके प्रभाव है हमारी बॉडी में, ये सारी चीज़ें हम पैथोलॉजी के अंदर करते हैं। और पैथोलॉजी लैब में जाके हम अपनी जांच कराते हैं, ब्लड सैम्पलिंग देते हैं, जिससे कि पैथोजेंस का हम पता लगा सकें। फिर आ जाता है अगला, तो ये पैथोलॉजी इंपॉर्टेंट टर्म है दोस्तों, तो ये याद रखना। अगला है पोमोलॉजी। पोमोलॉजी में हम क्या करते हैं, fruits and fruit yielding plants के बारे में पढ़ते हैं। यानी कि पोमोलॉजी में we study about the fruit और फ्रूट यील्डिंग प्लांट, यानी कि फल और जिन प्लांट से फल फलों की उत्पत्ति होती है उन सब के बारे में, उन ट्रीज़ के बारे में हम पढ़ते हैं इनसाइड द पोमोलॉजी। तो ये भी इम्पोर्टेंट है, जिसको मैंने हाईलाइट किया हुआ है वो तो इम्पोर्टेंट है ही है, तो ये भी इम्पोर्टेंट है। अगला है दोस्तों साइकेट्री और साइकोलॉजी, इन दोनों को अच्छे से आप समझ जाना और दोनों इम्पोर्टेंट है। तो दोस्तों अभी तक मैंने आपको क्या बताया, सब पहले हम देख लेते हैं साइकोलॉजी। साइको मीन्स होता है जो ह्यूमन ब्रेन होता है, ह्यूमन माइंड होता है, उसको हम कहते हैं। तो और लॉगी मीन्स स्टडी, तो study of human mind and human behaviour is called as the psychology. इसको हम क्या कहते हैं, साइकोलॉजी कहते हैं। ह्यूमन माइंड और ह्यूमन बिहेवियर की स्टडी को साइकोलॉजी कहते हैं। और साइकेट्री क्या होती है, ट्रीटमेंट ऑफ मेंटल डिसऑर्डर, यानी कि कोई भी माइंड से रिलेटेड जब डिसऑर्डर हो जाता है उसके ट्रीटमेंट को क्या कहते हैं, साइकेट्री कहते हैं। और सिर्फ ह्यूमन माइंड और उसके बिहेवियर की स्टडी करना ये क्या कहलाते हैं, साइकोलॉजी कहलाते हैं। और जो साइकोलॉजी को पढ़ेगा उनको क्या कहते हैं, साइकोलॉजिस्ट कहते हैं। और जो ट्रीटमेंट करेंगे, जो डॉक्टर्स होंगे, जो मेंटल ट्रीटमेंट करेंगे, मेंटल डिसऑर्डर को ट्रीट करेंगे, जो साइकेट्री को पढ़ के, ठीक है, साइकेट्री वाला काम जो करेंगे उनको क्या कहते हैं, साइकेट्रिस्ट कहते हैं। तो साइकेट्रिस्ट और साइकोलॉजिस्ट में आपको अंतर पता होना चाहिए। साइकोलॉजिस्ट का काम होगा दोस्तों हमारे ह्यूमन माइंड और बिहेवियर को समझना, ठीक है, जो ह्यूमन माइंड का जैसे आपको टेस्टिंग करने का काम, आपको जो है आपके बिहेवियर से अनुग्रहित होने का जो काम है वो साइकोलॉजिस्ट का है। और आपको ट्रीटमेंट देने का काम, आपको मेडिसिन वगैरह देने का काम ये किसका है, साइकेट्रिस्ट का है। तो इसमें बहुत लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि साइकोलॉजिस्ट और साइकेट्रिस्ट में क्या अंतर है, साइकेट्री और साइकोलॉजी में क्या अंतर है। तो यही अंतर है दोस्तों, ठीक है। तो आप याद रखना, ये साइकोलॉजी क्या होती है, एक सब्जेक्ट होती है, और साइकेट्री क्या होती है दोस्तों, ये जो डॉक्टरी करते हैं वो लोग उनके लिए रहता है ये साइकेट्री, जिसमें कि ट्रीटमेंट सिखाते हैं इसका। साइकोलॉजी में आप ट्रीटमेंट नहीं सीखेंगे, आप सिर्फ ह्यूमन माइंड और बिहेवियर के बारे में पढ़ेंगे। साइकेट्री में आपको ट्रीटमेंट सिखाया जाएगा। फिर दोस्तों अगला है पिसीकल्चर। पिसीकल्चर आता है rearing of fish, most important, एकदम याद रखना। और उसके बाद आ जाता है phycology. Phycology means study of algae, most important, most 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 important, बहुत एग्जाम में आपको देखने को मिल जाएगा कि फाइकोलॉजी क्या होती है। तो study of algae is called phycology. और इससे पहले हमने डिस्कस किया माइकोलॉजी। माइकोलॉजी में फंजाई की स्टडी, फंजाई की स्टडी इज कॉल्ड माइकोलॉजी और एल्गी की स्टडी इज कॉल्ड फाइकोलॉजी। बार बार बोलिए इसको, फंजाई की स्टडी माइकोलॉजी, एल्गी की स्टडी फाइकोलॉजी। और पिसीकल्चर क्या होता है दोस्तों? फिशेस का, ठीक है। पिसीकल्चर आपको दिख जाएगा तो समझ जाना, द रियरिंग ऑफ फिश, यानी कि फिशेस का मत्स्य पालन जिसको हम कहते हैं वो पिसीकल्चर का कहा जाता है उसको इंग्लिश में, ठीक है। फिर आ जाता है पीडियाट्रिक्स। पीडियाट्रिक्स मीन्स क्या होता है? Paediatrics branch of medicine dealing with children, यानी कि जो चिल्ड्रन से डील करती है, चाहे वो न्यूबॉर्न बेबीज़ हों उन सबसे, तो उनको हम पीडियाट्रिक्स कहते हैं। और जो डॉक्टर होता है बच्चों का उसको क्या कहते हैं? पीडियाट्रिशियन कहते हैं, ठीक है। पीडियाट्रिक्स मीन्स मेडिकल साइंस की ऐसी ब्रांच जो कि चिल्ड्रंस से रिलेटेड है, यानी कि चिल्ड्रंस का इलाज करने से रिलेटेड है, उसको हम क्या कहते हैं? पीडियाट्रिक्स कहते हैं। और डॉक्टर जो इन्वॉल्व रहता है चिल्ड्रंस के हेल्थ केयर से, उसको हम क्या कहते हैं? पीडियाट्रिशियन कहते हैं। तो जब भी कोई बच्चा बीमार होता है तो उसको पीडियाट्रिशियन के पास ले जाते हैं, ठीक है। और पीडियाट्रिशियन कौन है? एक्सपर्ट ऑफ पीडियाट्रिक्स, यानी कि ऐसी मेडिकल साइंस जो कि चिल्ड्रंस की हेल्थ केयर से जुड़ी है, उसको हम क्या कहेंगे? पीडियाट्रिक्स कहेंगे, ठीक है। तो ये आप याद रखना। अगला चलते हैं दोस्तों पैरासाइटोलॉजी। हमने अभी बताया पैरासाइट क्या, परिजीवी, जो कि होस्ट बॉडी में डिपेंड रहते हैं for their food and shelter, अभी अच्छी तरीके से बता रखा है। तो जब इनकी ही स्टडी करी जाती है, इन पैरासाइट्स की स्टडी करी जाती है कि ये कितने टाइप्स के होते हैं, किस प्रकार से अपना फूड लेते हैं, तो ये सब आ जाता है दोस्तों पैरासाइटोलॉजी के अंदर। तो पैरासाइट और लॉजी मीन्स स्टडी, यानी कि पैरासाइट्स की स्टडी को पैरासाइटोलॉजी कहा जाता है। अगला है दोस्तों फार्माकोलॉजी। क्या है दोस्तों? रिपीट करना मेरे साथ, फार्माकोलॉजी। तो आपने सुना होगा फार्माकोलॉजी। फार्मा मीन्स क्या होता है? फार्मा मीन्स जहाँ पर आपको आ, क्या मेडिसिन, ड्रग्स वगैरह जो मेडिसिन होते हैं वो मिलते हैं फार्मा में, ठीक है। फार्मासिस्ट की दुकान कहते हैं ना कि फार्मासिस्ट क्लिनिक में जाके हमें क्या मिलती है? मेडिसिन मिलती है। तो फार्माकोलॉजी मीन्स क्या होता है? लॉजी मीन्स स्टडी और फार्मा का, फार्मा तो study which deals with the drugs है। ड्रग्स और मेडिसिन की जो स्टडी होती है उसको क्या कहते हैं दोस्तों? फार्माकोलॉजी कहते हैं। और जो इनकी स्टडी करते हैं उनको फार्मासिस्ट कहते हैं, ठीक है। तो ये आप याद रखना।
जहाँ से हम मेडिसिन लेते हैं, फार्मासिस्ट स्टोर होता है वो। फिर अगला है दोस्तों photo biology. Photo biology, photo means light और biology study of living beings. So effect of light on various biological process is called as the photobiology. यानी कि डिफरेंट लिविंग प्रोसेस में, लिविंग ऑर्गेनिजम्स की बॉडी में या बायोलॉजिकल प्रोसेस में लाइट का क्या इफेक्ट रहता है, ये सब हम फोटोबायोलॉजी में पढ़ते हैं। जैसे कि पौधे हैं, पौधों में क्या इफेक्ट पड़ता है लाइट का, पौधे लाइट को एब्जॉर्ब करके अपना फूड बनाते हैं, ठीक है, during the process called as photosynthesis. तो फोटोसिंथेसिस में जो है फूड फॉर्मेशन करते हैं यूजिंग दिस लाइट, ठीक है। तो इसी इन सारी स्टडीज़ को फोटोबायोलॉजी कहते हैं। यानी कि जो लाइट का हम ऑर्गेनिजम्स पे जो असर दिखाई देता है उनकी स्टडी को क्या कहते हैं, फोटोबायोलॉजी कहते हैं। अब थोड़ा आगे बढ़ जाते हैं दोस्तों। अगला है फाइलोजेनी। क्या है अगला? फाइलोजेनी। फाइलोजेनी में क्या पढ़ते हैं, जो भी ऑर्गेनिजम्स हैं उन वो किस तरीके से इवॉल्व हुए हैं, उनके पेरेंट्स से उनमें क्या वेरिएशन आए हैं, ये सारी चीज़ें हम फाइलोजेनी में पढ़ते हैं। जेनी मीन्स होता है यहाँ पर कहीं ना कहीं जीन को शो करता है, और यहाँ पर evolution of organisms is called as the phylogeny. Alright, फिर है अगला साइकोथेरेपी, सॉरी फिजियोथेरेपी है, साइको नहीं, फिजियोथेरेपी। फिजियो, अब यहाँ पर जो ये वर्ड है फिजियो, फिजियो मीन्स फिजिकल और थेरेपी मीन्स, थेरेपी मीन्स इलाज, यानी कि फिजिकली किसी चीज़ का इलाज करना। तो फिजियोथेरेपी का मीनिंग होता है दोस्तों treatment of body defect through massage and exercise. यानी कि मसाज क्या करेंगे हम, एक्सटर्नल पार्ट में करेंगे, फिजिकल पार्ट में करेंगे हमारे मसाज, और एक्सरसाइज करेंगे तो हम फिजिकल एक्सरसाइज ही तो होती है ना। तो treatment of body defect through massage and exercise is called as the physiotherapy. Most important पूछ सकता है, ठीक है। तो फिजियोथेरेपी आपको याद रखना है। फोटोबायोलॉजी आपको याद रखना है, इंपॉर्टेंट है। फोटोबायोलॉजी मीन्स लाइट का effect on various biological process, ठीक है, तो ये आपको याद रखना है। अगला देखो, अगला है रो, रे, रेडियोलॉजी, इंपॉर्टेंट है ये भी। The medical science dealing with the imaging, imaging such as X-ray, C T, M R I, P T, diagnosis and treating diseases in human beings, ठीक है। तो रोड रेडियोलॉजी क्या होता है दोस्तों? रेडियोलॉजी मेडिकल साइंस की ऐसी ब्रांच है जो डील करती है विथ इमेजिंग, इमेजिंग एक्सरेज और जो हमारी अल्ट्रासाउंड की रिपोर्ट, रिपोर्ट वगैरह आती हैं, ये सारी की सारी इसकी, इन सब की जो स्टडी होती है उसको क्या कहते हैं दोस्तों, रेडियोलॉजी कहते हैं। और जो स्टडी करता है इन सब की उनको रेडियोलॉजिस्ट कहते हैं। जैसे कि हमारा, जैसे कि मान लीजिए कोई इंसान है, उसकी जैसे कोई बोन में फ्रैक्चर आ गया, ये सारी चीज़ें आ गई, तो उसके लिए हम क्या करेंगे, एक्सरे करेंगे। एक्सरे से आइडेंटिफाई करेंगे कि उसकी बोन में फ्रैक्चर है कि नहीं। अब एक्सरेज को जब डाला जाएगा उसमें तो वो एक्सरेज बता देंगे कि एक्सरेज जब बॉडी के अंदर जाएंगे तो वो बोन को टच करेंगे, अगर कोई भी वैकेंट स्पेस होगा तो उसके अंदर चले जाएंगे, जिससे कि पता चल जाएगा कि बॉडी में फ्रैक्चर है या नहीं है उस बोन में, ठीक है। तो अब फाइनली क्या आती है, रिपोर्ट आती है दोस्तों। तो उसी रिपोर्ट को जो, जो एक्सरेज उसके अंदर गई और फाइनली एक रिपोर्ट में एक इमेज के फॉर्म में कन्वर्ट होके आई, उसी चीज़ को हम क्या कहते हैं, रेडियोलॉजी कहते हैं, ठीक है। उसी चीज़ को, उसी की स्टडी को, उस रिपोर्ट की, उस जो इमेज बनी है उसकी स्टडी को ही हम क्या कहते हैं, रेडियोलॉजी कहते हैं, ठीक है। अब रेडियोलॉजी का प्रयोग किया जाता है for diagnosis and treating diseases in human body. अब उससे पता चल जाएगा, जैसे फ्रैक्चर है तो पता चल जाएगा कि ये डिफेक्ट है और उसको हम क्या करेंगे, ट्रीट करेंगे। तो ये आ जाता है रेडियोलॉजी के अंदर। और जो ये रेडियोलॉजी को परफॉर्म करता है उनको क्या कहते हैं, रेडियोलॉजिस्ट कहते हैं। जो ये एक्सरेज वगैरह है, ये एमआरआई वगैरह जो, जो डॉक्टर इनको, इनको टेस्ट करता है उसको क्या कहते हैं, रेडियोलॉजिस्ट कहते हैं, ठीक है। रेडियोलॉजिस्ट चेक करता है, मीन्स एक्सरेज और एमआरआई करने का काम किसका होता है, रेडियोलॉजिस्ट का होता है। आपने देखा होगा कि डॉक्टर सजेशन में लिख के दे देता है कि एमआरआई करवानी है, तो आप एक अलग डॉक्टर के पास या आप रेडियोलॉजिस्ट के पास जाते हैं जो कि आपको ये रेडियो, जो कि आपको एक रिपोर्ट तैयार करके देता है और फाइनली डॉक्टर आपको बताएगा कि क्या प्रॉब्लम है, ठीक है। फिर आ जाता है अगला rhinology. Rhinology is simply the study of nose और olfactory organs. Olfactory organs means जो नोज के अंदर के जितने भी ऑर्गन्स हैं, मीन्स जो नोज से जुड़ी हुई पार्ट्स हैं, वो सारे के सारे ऑल्फैक्टरी ऑर्गन्स में आ गए। तो नोज और उसके रिलेटेड ऑल्फैक्टरी ऑर्गन्स की स्टडी को क्या कहते हैं, राइनोलॉजी, ठीक है। राइनोलॉजी क्या कहते हैं, राइनोलॉजी। अब आप इसको एक ईजिली तरीके से याद कर सकते हैं। अब देखो राइनो क्या होता है, राइनो के जो नोज़ होती है वो वहाँ पर क्या होता है, ठीक है, एक सींग बनी होती है, तो उससे आप याद रख सकते हैं कि राइनो की कहाँ नोज़ पे सींग बनी होती है। तो study of nose is called rhinology. अगला देखो, और ऐसे ही जो वायरस होता है जो कि हमारा जुकाम या जिसको हम फ्लू कहते हैं, वो जो बनाता है उसको, वो भी राइनो वायरस होता है, ठीक है। तो इससे भी आप याद रख सकते हैं। तो राइनो वायरस से क्या होता है, हमें जुकाम, सर्दी जुकाम होता है, और सर्दी जुकाम कहाँ इफेक्ट करता है, नोज़ में, तो उससे भी राइनोलॉजी का स्टडी ऑफ नोज याद रख सकते हैं। इंपॉर्टेंट है, बहुत बार पूछा जा चुका है एग्जाम्स में। अगला है दोस्तों sonography. Sonography means ultrasound imaging, जो अल्ट्रासाउंड मशीन होती है जिससे कि हम एम्ब्रायो चेक करते हैं, ठीक है। जैसे जब बेबी जो है वो एम्ब्रायो स्टेज में होता है तो उस टाइम पे अल्ट्रासाउंड करके चेक किया जाता है कि उसकी पोजीशनिंग सही है कि नहीं, वो हेल्थ ठीक है कि नहीं। तो ये सारा का सारा किसके अंदर आ जाता है, सोनोग्राफी कहते हैं उसको, ठीक है। क्या कहते हैं, अल्ट्रासाउंडिंग, अल्ट्रासाउंड इमेजिंग को क्या कहते हैं, इमेजिंग को क्या कहते हैं, सोनोग्राफी कहते हैं। ऑलराइट, अब चलते हैं आगे। तो है अगला है सोरोलॉजी, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत ही तो नहीं कहेंगे, इंपॉर्टेंट है। सोनोग्राफी भी इंपॉर्टेंट है। Saurology means study of lizard, यानी कि जो छिपकली होती है लिजार्ड्स, उनकी स्टडी को क्या कहते हैं, सौरोलॉजी कहते हैं, ठीक है, याद रखना आप ये। फिर अगला है serology. Serology means study of serum, interaction of antigens, antibodies in the blood, यानी कि हमारी बॉडी में क्या होते हैं, एंटीबॉडीज़ होते हैं। एंटीबॉडीज़ का काम क्या होता है, जो डिफरेंट डिजीजेस हैं, पैथोजेंस हैं, उनके अगेंस्ट लड़ने का काम होता है किसका, हमारी एंटीबॉडीज़ का। तो इन्हीं सारी की जब स्टडी की जाती है हमारी एंटीजेंस और एंटीबॉडीज़ की, कि हमारी ब्लड में कितने अमाउंट में एंटीबॉडीज़ हैं, कितने अमाउंट में एंटीजेंस हैं, तो ये सारा का सारा किसके अंदर आ जाता है, सीरोलॉजी के अंदर। तो आपको कंफ्यूज करने के लिए अभी ये पूछ सकता है, क्योंकि हमारे एंटीबॉडीज़, एंटीजेंस इसकी काफ़ी चर्चा हुई है कोरोना टाइम पे, तो ये सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट बन जाती हैं। तो सोरोलॉजी, जहाँ पर भी S A U R O L O G Y दिख जाएगा तो आप सीधा लिजार्ड में टिक कर देंगे सोरोलॉजी। और जहाँ पर serology S E R O L O G Y serology दिख जाएगा तो आप उसमें एंटीजेंस और एंटीबॉडीज इन द ब्लड देख लेंगे, ठीक है। फिर अगला है दोस्तों स्फाइग्मोलॉजी या स्फिग्मोलॉजी। तो sphygmology is the study of pulse and the arteries, arterial pressure, pressure, यानी कि जो हमारी पल्स होती हैं, यानी कि जो हमारी नसें होती हैं, हमारी आर्टरीज होती हैं, उनका जो उनके अंदर क्या करता है, ब्लड फ्लो करता है, तो उस ब्लड का जो प्रेशर है उसको आ, उसकी जब स्टडी करते हैं कि किस प्रकार से ब्लड फ्लो कर रहा है inside the pulse and arteries, उसको हम क्या कहते हैं, स्फिग्मोलॉजी कहते हैं। और ऐसी डिवाइस जो कि हमारी ब्लड प्रेशर को नापती है। अब ब्लड प्रेशर में यही तो नापते हैं कि हमारी आर्टरीज और वेन्स में जो ब्लड बह रहा है वो कितना प्रेशर मार रहा है उसमें, उन आर्टरीज में कितना प्रेशर। जैसे ये मान लीजिए ये कोई, जैसे मान लीजिए ये इस तरीके से आर्टरीज हैं और इसमें कंटिन्यूसली ब्लड फ्लो कर रहा है, तो ये इन आर्टरीज में कितना प्रेशर लगा रहा है, इसी को क्या कहते हैं हम, ब्लड प्रेशर कहते हैं। इन आर्टरीज या वेन्स में कितना प्रेशर लगा रहा है, ब्लड प्रेशर कहते हैं। अब इसको जब नापेंगे कि कितना प्रेशर लगा रहा है, तो वो जो मशीन यूज करेंगे उसको क्या कहते हैं, स्पिग्मोमैनोमीटर कहते हैं। तो बीपी ब्लड प्रेशर नापने के लिए स्पिग्मोमैनोमीटर का प्रयोग करते हैं। और sphygmology means study of pulse and arterial pressure, जो पल्स और आर्टरीज है उनके अंदर कितना प्रेशर है उसकी स्टडी को स्पिग्मोलॉजी कहते हैं। और डिवाइस जिससे नापते हैं स्पिग्मोमैनोमीटर, ठीक है। आई होप क्लियर हो गया होगा। अगला है टैक्सोनॉमी, तो ये इंपॉर्टेंट बन जाता है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट, स्पिग्मोमैनोमीटर और स्पिग्मोलॉजी दोनों। फिर टैक्सोनॉमी क्या होता है दोस्तों, study of classification, nomenclature and identify और ऑर्गेनिज्म। जैसे कि हमने बताया अभी हमने लिविंग ऑर्गेनिजम्स की बात करी, तो यानी कि लिविंग बींग्स जितने भी होंगे वो सारे ऑर्गेनिजम्स होंगे, ठीक है।
अब देखो, अब इस पूरी दुनिया में इनफाइनाइट नंबर के ऑर्गेनिजम्स होंगे, बहुत सारे ऑर्गेनिजम्स होंगे, तो अब सबको सेपरेटली तो हम पढ़ नहीं सकते, तो हमने क्या किया, क्लासीफाई करना शुरू किया। अब कितना फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन, अभी टू ऑर्डर क्लासिफिकेशन, ये सारा हमें देखने को अभी आगे मिल जाएगा। इसके बाद जब ये एब्रीवेशन या जो ये टेक्निकल टर्म्स हैं बायोलॉजी के, ये ख़त्म होते ही हम सीधा टेक्सोनॉमी को ही पढ़ने वाले हैं, ठीक है। तो इसमें क्या होता है दोस्तों, जो ये ऑर्गेनिजम्स हैं डिफरेंट डिफरेंट, इनको क्लासीफाई किया गया है कुछ ग्रुप्स में। इसी की जब हम स्टडी करते हैं उसको हम क्या कहते हैं, टेक्सोनॉमी कहते हैं। एंड फादर ऑफ टेक्सोनॉमी, ये सारी चीज़ें अभी हम देख लेंगे, ठीक है। जो फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन है वो आर एच विटिकर ने दिया, और फादर ऑफ टेक्सोनॉमी किसे कहा जाता है, लीनियस, ठीक है। लीनियस को, Linnaeus is known as the father of taxonomy. तो क्या है टेक्सोनॉमी, ये पूरा का पूरा हम डिटेल में पढ़ लेंगे। फिलहाल के लिए याद रखो, जो जितने भी ऑर्गेनिजम्स हैं उनका आइडेंटिफिकेशन या क्लासिफिकेशन और nomenclature is called as the taxonomy. फिर आ जाता है दोस्तों telepathy. Telepathy means the communication of thoughts और ideas from one mind to another without normal use of senses. In other word the process of mental contact. यानी कि देखो दोस्तों, जब मान लो हम हमारे अंदर कोई विचार है तो हमें किसी और तक उसको पहुंचाना है, तो हम कैसे पहुंचा सकते हैं उसको, हम कुछ अपने गेस्चर्स का इस्तेमाल, हैंड गेस्चर्स का इस्तेमाल करके हम चीज़ों को पहुंचा सकते हैं, या हम बोल के अपने विचारों की अभिव्यक्ति कर सकते हैं, या बोल के हम विचारों को दूसरे को समझा सकते हैं। लेकिन अगर हम इन सेंसेस का यूज़ ना करें, यानी कि ना हैंड गेस्चर्स का यूज करें, ना बोल, ना बोलें, ठीक है, ना किसी से बोलना है, ना हैंड गेस्चर्स का यूज़ करना है, फिर भी जो है हमारे थॉट्स दूसरे को अगर पता लग जाते हैं तो उसको ही क्या कहते हैं, टेलीपैथी। तो ये एक प्रकार का मेंटल कॉन्टैक्ट होता है जिसमें कि दो दिमाग जुड़े हुए रहते हैं, यानी कि एक दिमाग में जो आइडिया आ रहा है वो दूसरे वाले को खुद ब खुद पता चल जा रहा है, जबकि ना उसने बताया है ना कोई उसने गेस्चर दिया है, उसको खुद ब खुद पता चल जा रहा है। तो इसको हम क्या कहते हैं, टेलीपैथी कहते हैं, ठीक है। क्या कहते हैं, टेलीपैथी कहते हैं। तो ये this is process of mental contact है, जिसमें कि ब्रेन्स या मेंट जो आपका माइंड है वो जुड़ा हुआ है, इस टाइप की चीज़ें, तो ये आ जाती है टेलीपैथी में। फिर आ जाता है दोस्तों वेटनरी साइंस। वेटनरी साइंस क्या होती है दोस्तों, the science of health care and treatment of domestic animals, यानी कि जो हमारे डोमेस्टिक एनिमल्स हैं, जो पालतू जानवर हैं, उनके हेल्थ केयर रिलेटेड जो भी चीज़ें होती हैं वो सारी की सारी वेटनरी साइंस में आती हैं, ठीक है। और जो डॉक्टर्स होते हैं उनको क्या कहते हैं, वेटनरी डॉक्टर्स कहते हैं, यानी कि वेट मीन्स जो डोमेस्टिक एनिमल्स के हेल्थ केयर से जुड़ी हुई सर्विसेज रहती हैं वो आ जाती हैं वेट में। और वेटनरी साइंस में हम पूरा का पूरा उनके बारे में पढ़ते हैं। जिस तरीके से ह्यूमंस की हेल्थ केयर की स्टडी होती है पूरी की पूरी, सिमिलर वे में जो हमारे डोमेस्टिक एनिमल्स हैं, जितने भी जानवर हैं वो भी बीमार पड़ते हैं, तो उनकी जो हेल्थ केयर की या उनका जो ट्रीटमेंट होता है वो पूरा का पूरा वेटनरी साइंस के अंदर आ जाता है। और इनके डॉक्टर को क्या कहा जाता है, वेट या वेटनरी डॉक्टर। अगला है दोस्तों हॉल्स्टीन फ्रेशियन, ठीक है, हॉलिस्टिन, हॉलेस्टीन फ्राइशियन, ये क्या है, ये एक non indigenous breed of cow है, ठीक है, जो कि मीन्स जो हाइब्रिड काउ जिसको हम कहते हैं, तो एक काउ की वैरायटी है जो कि नॉन इंडिजीनियस है। नॉन इंडिजीनियस मीन्स जो कि हमारे नेचुरल हैबिटेट की नहीं है, जो काउ जो हमने आ, बनाई हुई ब्रीड है थ्रू, ठीक है, जो जेनेटिक मैनिपुलेशन जिसको हमने पढ़ा था उससे बनाई हुई जो स्पीसीज है जो कि नॉन इंडिजीनियस है। यानी कि जैसे कि आपने देखा होगा एक होती है देसी गाय, एक होती है जैसे जर्सी गाय, इट इज़ नॉन इंडिजीनियस। तो इस टाइप की जो वैरायटी होती है उसको हम क्या कहते हैं, हॉलिस्टिन फ्राइशियन, ठीक है, ये एक वैरायटी है काउ की, ठीक है, ब्रीड ऑफ काउ है ये। फिर अगला है दोस्तों primatology. Primatology is the study of bodies and behaviour of human like species such as monkey, apes, orangutan etcetera. तो दोस्तों मैं एक चीज़ बताता हूँ आपको, जो भी जब इवोल्यूशन को हम पढ़ते हैं तो हमें पता चलता है कि जो ह्यूमन बींग्स हैं वो कहीं ना कहीं सिमिलैरिटीज़ रखता है, ठीक है, कि अब माना जाता है कि मोंकीज, एप्स, इन सब का जब इवोल्यूशन हुआ तब जाके ह्यूमन बना, ठीक है। तो ये सारा स्टडी जो रहती है, तो जो ये हम बिहेवियर पढ़ते हैं इन सब का, किन का, मोंकीज, एप्स, इन सारे इन सारे क्रिएचर्स का, तो उसमें पता चलता है कि कितनी सिमिलैरिटीज़ हैं इनके बिहेवियर की विथ ह्यूमंस। तो इसी चीज़ को क्या कहा जाता है, प्रीमेटोलॉजी कहा जाता है। क्या कहा जाता है, प्रीमेटोलॉजी, जिसमें कि हम जो ह्यूमन लाइक स्पीसीज हैं जैसे कि मंकीज, एप्स, और जिनसे माना जाता है कि जिनके इवोल्यूशन के बाद ह्यूमन बींग्स हुए, उनकी जब हम स्टडी करते हैं तो प्रीमेटोलॉजी कहा जाता है। तो ये इंपॉर्टेंट है प्रीमेटोलॉजी भी, ठीक है। फिर अगला जाता है विटीकल्चर। विटीकल्चर मीन्स जो ग्रेप्स होते हैं, हम अंगूर जिसको कहते हैं, ग्रेप्स के जो कल्टीवेशन होता है उसको क्या कहते हैं, विटीकल्चर कहते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखना। और फिर आ जाता है horticulture. Horticulture means vegetable, flowers और फ्रूट्स, इनको कमर्शियल पर्पज के लिए उगाना, इसको क्या कहते हैं, हॉर्टिकल्चर कहते हैं। यानी कि जैसे आपने देखा होगा फार्म्स वगैरह में जो है वेजिटेबल यानी कि सब्जी, फूल और फल, ये सारे उगाए जाते हैं उनको बेचने के लिए, कमर्शियल पर्पज के लिए, इकोनॉमिक पर्पज के लिए। तो इसी चीज़ को क्या कहते हैं दोस्तों, हॉर्टिकल्चर कहते हैं। तो आप याद रखना हॉर्टिकल्चर भी इंपॉर्टेंट है। विटीकल्चर में क्या था, ग्रेप्स का कल्टीवेशन, और बाकी फ्लावर, फ्रूट्स, वेजिटेबल अगर हम पूरा एक साथ कंबाइन करके लें तो उसको हॉर्टिकल्चर कहते हैं फॉर कमर्शियल पर्पज। फिर आ जाता है दोस्तों एग्रीकल्चर। अब एग्रीकल्चर में क्या है, the science of art of cultivating soil, raising crops and rearing livestock, यानी कि जिसमें कि एग्रीकल्चर में क्या होगा कि सॉइल को कल्टीवेट करके डिफरेंट डिफरेंट क्रॉप्स को उगाना, ये सारी चीज़ें किसके अंदर आ जाएगी, एग्रीकल्चर के अंदर आ जाएगी। यानी कि सॉइल कल्टीवेशन के बाद जो क्रॉप्स उगाई जाएंगे वो एग्रीकल्चर में आ जाएंगे। अगला है दोस्तों olericulture. Olericulture is science of growing vegetables, deal with the culture of non woody plant for food. ठीक है, यानी कि वेजिटेबल्स को ग्रो करना, ठीक है, डिफरेंट टाइप की जो वेजिटेबल्स होंगी उनको ग्रो करना, और यहाँ पर नॉन वुडी प्लांट कह रहा है ये। तो दोस्तों आपने देखा होगा जो सब्जियाँ होती है वो खासकर उन पौधों से निकलती हैं जो उनकी, जिनकी स्टेम क्या होती है, ग्रीन कलर की स्टेम होती है। और फ्रूट्स किससे निकलते हैं दोस्तों, फ्रूट्स निकलते हैं हमारे ट्रीज से। और ट्रीज की जो स्टेम होती है वो किस कलर की होती है, वो होती है ब्राउन, यानी कि वुड होता है उसमें, तो वुड होता है। लेकिन जो सब्जियां होती हैं उनमें ग्रीन स्टेम होते हैं, ग्रीन स्टेम और लीव्स। ठीक है, तो जब वेजिटेबल को उगाएंगे दोस्तों हम, तो नॉन वुडी प्लांट यहाँ पर निकलेंगे। तो इन्हीं नॉन वुडी प्लांट को हम वेजिटेबल की तरह यूज करते हैं। और जो इनकी साइंस होती है कि किस तरीके से वेजिटेबल को उगाना है, किस प्रकार के इनका प्रोडक्शन बनाना है, ये सारी की सारी चीज़ें किसके अंदर आ जाती है, ओलेरीकल्चर के अंदर आ जाती हैं दोस्तों। तो हमने आज पूरा का पूरा डिस्कस कर दिया है फ़िलहाल, ठीक है, ओलेरीकल्चर तक हमने डिस्कस कर दिया है। अब इसके आगे का शायद, ठीक है, तो अगर आपके पास ल्यूसेंट की बुक है तो आप देख सकते हैं कि जो ये हम पढ़ रहे थे इंपॉर्टेंट टर्म्स ऑफ बायोलॉजी, वो यहीं पर जाके ख़त्म हो जाते हैं ओलेरीकल्चर पे। इसके बाद शुरू हो जाता है हमारा second topic, that is what is living, यानी कि जो लिविंग बींग्स होते हैं वो क्या होते हैं। उसके बाद फाइनली हम देखेंगे क्लासिफिकेशन ऑफ ऑर्गेनिजम्स, उसके बाद five kingdom classification that is given by R H Whittaker's, थोड़ा बहुत फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन जानने की कोशिश करेंगे, फिर सेल थ्योरी। तो ये सारी की सारी चीज़ हम क्या करेंगे, जो हमारा सेशन सेकंड नंबर का जो सेशन आएगा, मैराथन सेशन जो कि सेकंड नंबर का आएगा, उसमें हम डिस्कस करेंगे। फिलहाल फर्स्ट और सेकंड सेशन मैंने फर्स्ट जो ये सेशन है ये हमने पूरा कंप्लीट कर दिया है, और इसमें हमने शुरू से लेके लास्ट तक इम्पोर्टेंट टर्म्स जो बायोलॉजी के दिए थे वो सारे के सारे हमने कर दिए हैं। और इम्पोर्टेंट चीज़ें, जो जो चीज़ें इसमें इम्पोर्टेंट थी वो भी मैंने आपको बताते गया कि ये इम्पोर्टेंट है। और आप मान के चलिए कि जो इम्पोर्टेंट कहा गया है वो तो आपके दिमाग में सेट होने ही चाहिए, बाकी भी आपके दिमाग में सेट होने चाहिए। अब एक ही बार में ये नहीं जाएंगे दोस्तों, तो अगर आपको इसको याद करना है तो आपको बुक में भी पढ़ना पड़ेगा, या आप इस वीडियो को दोबारा देख सकते हैं। जैसे एक बार आपने देख लिया, दोबारा आपको याद करना है, जब भी ज़रूरत पड़े तो इस वीडियो को दोबारा देख लो। ऐसे ही तीन चार बार आप दो बार जैसे वीडियो को देख लेंगे, दो तीन बार आप बुक से देख लेंगे, तो एक बार आपके दिमाग में अपने आप ही सेट हो जाएंगे। ठीक है, तो कोई इतनी बड़ी चीज़ है नहीं है इसको, इनको याद करना। तो आप बेसिक बेसिकली आप जैसे हल्का फुल्का भी देख के जाएंगे तो जैसे एग्ज़ाम में आप जाएंगे, एग्ज़ाम में आपको ऑप्शंस से पता चल जाएगा। जैसे आपने फिजियोलॉजी देखा तो आपने हल्का फुल्का आइडिया यहाँ पर पता है कि क्या जो भी ऑर्गेनिजम्स होते हैं उनके डिफरेंट डिफरेंट जो सिस्टम होते हैं उनके बीच किस तरीके का इंटरेक्शन होता है, किस तरीके से वो फंक्शन करते हैं, उसको फिजियोलॉजी कहते हैं। तो आपको ऑप्शन में ही दिख जाएगा वो, आपको बिल्कुल एकदम से ही रट के जाने की या याद करने की ज़रूरत नहीं है। तो इंपॉर्टेंट सारे के सारे मैंने बताए, वो तो आपको हंड्रेड परसेंट याद होने चाहिए दोस्तों। तो फिलहाल इस सेशन में, इस हमारे जो ये मैराथन सेशन था, फर्स्ट मैराथन सेशन, ये इसको यहीं पर ही ख़त्म करते हैं दोस्तों। बाकी अब सेकंड मैराथन सेशन से चीज़ों को, कंसेप्ट्स को हम देखना शुरू करेंगे। तो अगर अच्छा लगा हो आपको, जो ये अप्रोच है हमारा वो अच्छा लगा हो तो आप लाइक कर सकते हैं इस वीडियो को, और कमेंट में बताना आपको चीज़ें समझ में आई या नहीं, या आपको कोई भी शिकवा शिकायत या कुछ पूछना हो तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। और साथ ही साथ अगर आपके कोई अन्य मित्र हैं जो कि तैयारी कर रहे हैं किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की जिसके लिए बायोलॉजी इंपॉर्टेंट है, तो आप उसको साथ भी इस वीडियो को शेयर कर सकते हैं। और एक और चीज़ मैं बताता हूँ, न सिर्फ बायोलॉजी, हम और भी ल्यूसेंट के जो सब्जेक्ट्स हैं उनको क्लियर करने वाले हैं। अभी हमने जियोग्राफी का कोर्स ऑलमोस्ट क्लियर कर दिया है, मैंने बताया था उसकी लिंक आपको आई बटन में मिल जाएगी, तो वहाँ जाके देख सकते हैं। और साथ ही अब हम हिस्ट्री वगैरह का भी इसका शुरू करेंगे, तो आप चैनल्स के साथ बने रहिएगा। अगर आप चाहते हैं पढ़ना इस चैनल के माध्यम से तो आप इस चैनल को Subscribe कर देना और जो बेल नोटिफिकेशन आती है उसको भी प्रेस कर देना, ताकि जैसे ही कोई नेक्स्ट अपडेट आए तो आप तक सबसे पहले वो पहुंच जाए। ठीक है, तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही देखते हैं दोस्तों। Thank you guys, thank you for watching the video. Meet you in next marathon session. Thank you. तब तक आप एंजॉय कीजिए।